Hello friends, welcome to Sukaushal. Friends, आज की इस क्लास में हम करेंगे human resource management. Human resource management को हम जल्दी जल्दी लगभग कंप्लीट हम रिवीजन करेंगे इसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं evolution of the concept of human resource, यानी कि हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है, एचआरएम जो है, इस, इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमारा जो है आया इसमें कमोडिटी कंसेप्ट, जिसमें क्या हुआ कि जो लेबर है हमारी उसको एक कमोडिटी की तरह देखा गया। जो बिजनेसेस हैं, जो फैक्ट्रीज हैं जहाँ पे वो काम करते थे, वहाँ पे उनको एक कमोडिटी के जैसे ट्रीट किया जाता था और इस, इसी वजह से उनको ख़रीदा और बेचा भी जाता था। ठीक है, उसके बाद आया factor of production concept. Factor of production में क्या हुआ कि उनको एक फैक्ट, जैसे कि अदर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, जैसे कि हमारे मटेरियल, लैंड, मनी, मशीन्स, वैसे ही वर्कर्स को भी एक तरीके का फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन माना जाने लगा कि, और इसमें फिर क्या हुआ कि अगर वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन माना जाने लगा तो भी उनको ह्यूमन बीइंग नहीं माना जाता था, तब भी वैसे ट्रीट नहीं किया जाता था, तब भी उनको एक मशीन टूल के जैसे ही यूज किया जाता था कि जैसे मशीन टूल्स अच्छे से काम कर लेना है हमें, वैसे ही ह्यूमन बीइंग से अच्छे से काम लेना है, यानी कि ह्यूमन रिसोर्स से अच्छे से काम लेना। उसके बाद जो आया हमारा गुडविल कंसेप्ट। गुडविल कंसेप्ट में क्या हुआ कि उनकी थोड़ी सेफ्टी, उनकी first aid, lunch room, rest room, इन चीज़ों को ध्यान रखा जाने लगा, क्योंकि इनका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है वर्कर्स की जो प्रोडक्टिविटी होती है उसके ऊपर, तो इसलिए गुडविल कंसेप्ट आया। गुडविल कंसेप्ट में क्या हुआ कि सबसे पहले ये स्टार्ट हुआ उनकी सेफ्टी के बारे में, उनकी वर्किंग कंडीशंस के बारे में थोड़ा सा इम्प्रूव करना उनको स्टार्ट किया गया इस चीज़ में, गुडविल कंसेप्ट में। उसके बाद आया पैटर्नलिस्टिक कंसेप्ट या पैटर्नलिज्म भी हम इसको बोलते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, इसमें जैसे पेरेंट्स केयर करते हैं अपने बच्चों की, वैसे ही मैनेजमेंट जो है अपने एम्प्लॉयज़ की केयर करने लगे, यानी कि उनकी नीड सेटिस्फाई हो रही है या नहीं हो रही, उनको सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे, इन चीज़ों का ध्यान रखने लगे पैटर्नल पैटर्नलिस्टिक कंसेप्ट में। ठीक है, उसके बाद आया ह्यूमैनिटेरियन कंसेप्ट। इसमें क्या हुआ कि इसमें हमारा, हम जो पढ़ते हैं एल्टन मायो की जो रिसर्च हुई थी, हाउथॉर्न स्टडीज़ हुई थी, जिसमें ये था कि सोशल रिलेशन जो है ह्यूमन रिलेशंस के ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया कि जो वर्कर्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी पे, जो उनकी ह्यूमन रिलेशन है वहाँ जहाँ पे वो काम करते हैं वहाँ पे उनके कैसा उनको सोशल इन्वायरमेंट मिल रहा है, ग्रुप्स में उनका कैसा बिहेवियर है, इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस होने लगा और इन चीज़ों का प्रोडक्टिविटी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, तो इसलिए ह्यूमैनिटेरियन कंसेप्ट आया जहाँ पे ह्यूमन रिलेशंस की बात होने लगी। ठीक है, उसके बाद आया ह्यूमन रिसोर्स कंसेप्ट। इसमें क्या हुआ कि ह्यूमन को एक इम्पोर्टेंट एसेट माना जाने लगा, ह्यूमन रिसोर्स को, एचआर को एक इम्पोर्टेंट रिसोर्स माने जाने लगा, यानी कि एक एसेट है, ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यूएबल एसेट है, तो हमें इसको एसेट की जैसे देखना है और उसी तरीके से उसको मैनेज करना है।
उसके बाद आया अमर्जिंग कंसेप्ट। अब अमर्जिंग कंसेप्ट जिनकी जो अब चल रहा है वो कंसेप्ट, उसमें क्या है कि एम्प्लॉय के, अब देखो एम्प्लॉय के सोशल रिलेशन, उनके बेनिफिट्स, उनकी सेफ्टी नीड्स, ये सारी चीज़ें पूरी हो गई, उनको एक वैल्यूएबल एसेट के जैसे भी देखा जाने लगा कि उनकी सारी ज़रूरतें पूरी हो, ठीक है, उनके लिए बिल्कुल अच्छे से एफर्ट्स किए जाने लगे उनकी सारी नीड्स और उनके एस्पिरेशन को सेटिस्फाई करने के लिए। फिर उसके बाद अब आया कि उनको पार्टनर बना देते हैं, क्योंकि पार्टनर बनाएंगे तो उनका प्रॉफिट में शेयर हो जाएगा और प्रॉफिट में शेयर होगा तो वो अपने आप अच्छे से काम करेंगे। यानी कि यहाँ पे जो एम्प्लॉई हैं उनको एज अ पार्टनर ट्रीट किया जाने लगा, जिस जिसमें उनको जैसे बोनस देते हैं तो वो क्या होता है, प्रॉफिट का शेयर होता है, या फिर एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान्स, ये सारी चीज़ें अब आती हैं। तो इसमें जो अमर्जिंग कंसेप्ट है उसमें एम्प्लॉय को एज ए पार्टनर ट्रीट किया जाने लगा। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना कि किस कंसेप्ट में क्या चीज़ें मान इंक्लूड होती थी। जैसे कमोडिटी में उनको खरीदा और बेचा जाता था, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में जैसे कि बाकी के money man money labour land, ये हम पढ़ते हैं ना कि फाइव वो फाइव एम्स जो हम पढ़ते हैं वो उसमें एक माना जाने लगा ह्यूमन रिसोर्स को भी। उसके बाद गुडविल कंसेप्ट आया जिसमें सेफ्टी नीड्स को ध्यान रखा जाने लगा, पैटर्निस्टिक में एज ए फादर वो उनकी केयर करने लगा और ह्यूमन मैनेजमेंट केयर करने लगे एम्प्लॉयज़ की। ह्यूमैनिटेरियन में जो एल्टन मायो के ह्यूमन रिलेशन अप्रोच वो आ जाती है, और ह्यूमन रिसोर्स में वो वैल्यूएबल एसेट या वैल्यूएबल रिसोर्स माना जाने लगा, और अमर्जिंग कंसेप्ट में एम्प्लॉय को पार्टनर माना जाने लगा। ठीक है, अब देखो कुछ हम इसके वो देखते हैं कि ट्रेडिशनल एचआर प्रैक्टिस और आजकल जो एचआर प्रैक्टिस है उनमें क्या डिफरेंस है, क्या होता है। देखो ट्रेडिशनल में क्या था कि एडमिनिस्ट्रेटिव रोल होता था जो एचआर मैनेजर का होता था वो कि एडमिनिस्ट्रेशन का रोल है, और आजकल क्या होता है कि स्ट्रेटजी का रोल है, स्ट्रेटेजिक रोल देखना है। स्ट्रेटेजिक का मतलब ही क्या हो जाता है कि हम ये देख के आसपास के इन्वायरमेंट को जो चेंजेज हो रहे हैं हमारे बिजनेस इन्वायरमेंट में उनको ध्यान रखते हुए, कॉम्पिटिटर्स को भी ध्यान में रखते हुए अपनी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी जब हम बनाते हैं वो स्ट्रेटेजिक रोल हो जाता है। तो जब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की बात आती है वहाँ पे भी हमें स्ट्रेटेजिक रोल, जो एक मैनेजर है एचआर मैनेजर, उसको एक स्ट्रेटेजिक रोल ही पे करना होता है। रिएक्टिव होता था पहले कि जो कुछ हुआ उसके बाद डिसीजन लिया जाता था, लेकिन अब प्रोएक्टिव होने लगे कि पहले से ही सही डिसीजन लिए जाते हैं। Separate isolated from company mission की कंपनी के मिशन से अलग है, क्योंकि पहले ये सोचते थे कि एचआर का काम सिर्फ ह्यूमन रिसोर्स को लेके आना है, लेकिन जो अमर्जिंग कंसेप्ट है उसमें बाकी के जो ऑर्गेनाइजेशन के मिशन है उन्हीं के साथ हमें ह्यूमन रिसोर्स के जो मिशन है उनको भी लिंक करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है कि प्रोडक्शन फोकस होता था पहले, लेकिन अब क्या है कि प्रोसेस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन। देखो प्रोडक्शन फोकस में क्या होगा कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी पे, प्रोडक्शन पे ध्यान देना है, लेकिन अब क्या है कि पूरी ही जो प्रोसेस है, यानी कि वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जो भी प्रोसेस हो रही है ना, प्रोडक्शन तो बिल्कुल एक छोटा सा पार्ट है उसका, उस सब में ही हमें ह्यूमन रिसोर्स को, जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है का जो रोल है वो उसमें सारे में ही आ जाता है। उसके बाद है functional organisation, cross functional teams, यानी कि इसमें फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन के जैसे होता था कि हाँ ये एक एचआर एक फंक्शन है और एचआर अलग से एक फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन हो गया, यानी कि, लेकिन यहाँ पे cross functional teams, team work important होने लगा कि ज़रूरी नहीं है कि आपका एक एक ही फंक्शन है तो आप उसी फंक्शन के ऊपर फोकस करोगे, या जैसे एक ही डिपार्टमेंट के लोग हैं तो वो उसी एक ही डिपार्टमेंट में काम करते रहेंगे, या एक ही टीम को कोई काम असाइन हुआ है तो वो ही करे करती रहेगी। क्रॉस फंक्शनल टीम्स भी हैं कि एचआर वाले जैसे मार्केटिंग से भी लिंक हो सकते हैं, या एक एक अगर प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है दूसरे प्रोजेक्ट पे कर रहे हैं तो वो आपस में मिलजुल के भी कर सकते हैं। ऐसे तरीके की चीज़ें जो है वैसे आने लगी। पीपल्स को यहाँ पे एक्सपेंसिव समझा जाता था, यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट समझा जाने लगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो है हमारे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है हमारे फंक्शंस ऑफ एचआरएम। अब देखो फंक्शंस ऑफ जो हमारे ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इसमें से पक्का क्वेश्चन आता है आपका हर बार UGC NET में। अ, देखो इसमें क्या है कि जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है उस दो तरीके के फंक्शन होते हैं उनके मैनेजर के, कि एक तो होता है मैनेजीरियल फंक्शंस और एक होता है ऑपरेशनल फंक्शंस। देखो मैनेजीरियल फंक्शंस क्या होते हैं, जो हमारे मैनेजमेंट के फंक्शंस होते हैं। मैनेजमेंट में हमने पढ़ा है कि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग, ये फंक्शंस होते हैं। एक इसमें स्टाफिंग और होता है हमारा फंक्शन वैसे मैनेजमेंट में, लेकिन जो स्टाफिंग था ना उसको यहाँ पे ऑपरेटिंग फंक्शन बना दिया, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट स्टाफिंग ही है एक तरीके से, तो वो स्टाफिंग वाला फंक्शन ह्यूमन रिसोर्स का ऑपरेटिंग फंक्शन हो जाता है। और जो बाकी के मैनेजरियल फंक्शंस बचते हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, चार फंक्शंस, ये हमारे मैनेजरियल फंक्शंस में आ जाते हैं। अब स्टाफिंग है, अब ये पर्टिकुलर ह्यूमन रिसोर्स है ही स्टाफिंग के लिए, तो उसमें बहुत ब्रॉड एरिया आ जाता है अब उसका। अब उस स्टाफिंग में क्या-क्या चीज़ें होंगी, प्रोक्योरमेंट भी होगा। प्रोक्योरमेंट यानी कि ह्यूमन रिसोर्स को लेके आना। अब ह्यूमन रिसोर्स को लेके आएंगे तो उसके लिए जॉब एनालिसिस करेंगे, एचआर प्लानिंग करेंगे, रिक्रूटमेंट करेंगे, सिलेक्शन करेंगे, प्लेसमेंट करेंगे, उनकी उनके इंडक्शन करेंगे, यानी कि उनको इन्वायरमेंट से इंट्रोड्यूस करवाएंगे, जो बिजनेस के जो भी कल्चर है हमारी कंपनी का उससे इंट्रोड्यूस करवाएंगे। इंटरनल मोबिलिटी भी इसमें इंक्लूड होगी कि ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर प्रमोशन डिमोशन, वो इंटरनल मोबिलिटी होती है हमारी, तो वो सारी चीज़ें इस प्रोक्योरमेंट फंक्शन में इंक्लूड होगी। आपसे ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रोक्योरमेंट में कौन से आएंगे, या फिर इनमें से कौन सा फंक्शन प्रोक्योरमेंट का है, या कौन सा फंक्शन ऑपरेटिव है या मैनेजरियल है, कौन सा फंक्शन, ऐसी चीज़ें आपसे पूछी जाएगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें कौन कौन से पॉइंट्स आएंगे। वैसे सीधा सा आप थोड़ा सा ध्यान से सोचोगे तो प्रोक्योरमेंट यानी कि लेके आ रहे हैं, तो लेके आने में उनके जो रिक्रूटमेंट सिलेक्शन से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं वो सारी इसमें आ जाएंगी। उसके बाद है डेवलपमेंट। अब डेवलपमेंट नाम से ही क्लियर हो रहा है कि हम जो हमारे ह्यूमन रिसोर्स है उनको डेवलप करने के लिए कर रहे हैं, तो उनको डेवलप करने के लिए ट्रेनिंग की जाएगी, एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम्स लाए जाएंगे, या फिर करियर प्लानिंग उनके लिए, सक्सेशन प्लानिंग। सक्सेशन प्लानिंग क्या होती है कि जब हम ये देखें करियर प्लानिंग, तो देखो क्या हुआ कि ओवरऑल वो अपने करियर में कैसे अपने करियर को भी ग्रो कर रहा है एक एम्प्लॉय हमारी ऑर्गेनाइजेशन में रहते हुए, वो करियर प्लानिंग हो जाएगी। और सक्सेशन प्लानिंग क्या होगी कि कोई एक टॉप लेवल पोजीशन है उसको आगे अगर मान लो वो फ्यूचर में रिटायर होने वाला है, कोई भी टॉप मैनेजर है, ठीक है, कोई टॉप पोजीशन पे है कोई बंदा और वो रिटायर होने वाला है, या फिर रिटायर अभी रिटायर होने वाला भी नहीं है, लेकिन फिर भी हम पहले से सोच के चलते हैं कि बाय चांस अगर इस टॉप वाले को कुछ हो गया, ये छोड़ के चला जाता है, तो इसकी जगह पे रिप्लेस कौन करेगा उसको, ठीक है। तो यानी कि उसका सक्सेसर ढूँढने लग जाते हैं हम पहले से ही, और उसको पहले से प्रिपेयर कर लेते हैं। कोई ऐसा एम्प्लॉई जो उसका सक्सेसर बनने के लायक हो, यानी कि उस पोजीशन पे जाने के लायक हो, तो उसको हम ट्रेनिंग देते हैं, उसको अलग से उसकी वो सक्सेशन प्लानिंग करते हैं पूरी अच्छे प्रॉपर तरीके से। तो यानी कि जो टॉप लेवल मैनेजरियल पोजीशंस जो होती हैं वहाँ पे फिट करने के लिए वो सक्सेशन प्लानिंग होती है, वो डेवलपमेंट में ही आती है क्योंकि डेवलपमेंट ही कर रहे हैं हम उनका। और उसके बाद है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट स्ट्रेटजी, जो भी और होगी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, वो सारी चीज़ें हमारे डेवलपमेंट फंक्शन में आ जाती है। नेक्स्ट जो ऑपरेटिंग फंक्शन है वो है मोटिवेशन एंड कंपनसेशन। इसमें क्या होगा कि मोटिवेशन देने के लिए या उनको कंपनसेशन देने के लिए जो भी एक्टिविटीज़ होती है, जैसे कि जॉब डिजाइन। अब देखो जॉब डिज़ाइन क्या है कि जॉब डिज़ाइन में हम ये करते हैं कि जॉब डिज़ाइन को थोड़ा सा जो जॉब है हमारी उसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, ताकि वो मोटिवेट कर सके एम्प्लॉयज़ को। जैसे आपने कंसेप्ट सुने होंगे जॉब एनरिचमेंट, जॉब एनलार्जमेंट, यानी कि हम जॉब में कुछ और चीज़ें ऐड कर देते हैं, कुछ और टास्क ऐड कर देते हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऐड कर देते हैं, उनको थोड़ी फ्रीडम दे देते हैं, तो वो सब चीज़ें हम जॉब डिज़ाइन में करते हैं ताकि जॉब को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाया जा सके, तो उससे मोटिवेशन मिलता है। तो ये मोटिवेशन फंक्शन में आ जाएगा हमारा जॉब डिजाइन। देखो जॉब डिजाइन और जॉब एनालिसिस थोड़े सिमिलर से हैं, आपको सुनने में लगेंगे, क्योंकि जॉब डिजाइन में भी हम जॉब के अंदर क्या-क्या चीज़ें आएँगी उनको देखते हैं, और जॉब एनालिसिस में भी कि जॉब में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी वो देखते हैं। लेकिन बस थोड़ा सा डिफरेंस है कि जॉब डिजाइन एक तरीके से इसकी सीक्वेंस ही है, समझ लो जॉब एनालिसिस की। जॉब एनालिसिस थोड़ा और ज़्यादा डीप में चीज़ें होती है, ज़्यादा वाइड स्कोप होता है, और जॉब डिजाइन सिर्फ एक जो जॉब सेटिस्फैक्शन के लिए जब हम करते हैं ना, यानी कि उनको मोटिवेशन देने के लिए करते हैं, तब वो जॉब डिजाइन होता है। उसमें थोड़ा चेंज करते हैं, उसके डिजाइन में चेंज करते हैं जॉब के पर्टिकुलरली। और ये ये है कि जब कोई जॉब नई ही बन रही है या फिर जब हमें रिक्रूटमेंट करनी है कुछ, तब हम ये देखते हैं कि ये पोजीशन है, इसके अंदर ये ये इसकी जॉब की डिस्क्रिप्शन होगी, ये स्पेसिफिक स्पेसिफिकेशन होगी, वो जॉब एनालिसिस होता है, ठीक है। इनके सबके मीनिंग यहाँ पे ही आपके साथ के साथ रिवाइज भी हो रहे हैं। तो जो मोटिवेशन फंक्शन है उसमें जॉब डिजाइन आ गया, उसके बाद वर्क शेड्यूलिंग की वर्क का शेड्यूल कैसे कैसे होगा, मोटिवेशन की जो टेक्निक्स है वो सारी चीज़ें इसमें आ जाएँगी। जो जॉब इवेलुएशन है, यानी कि जॉब इवेलुएशन की जॉब की वर्थ हम डिसाइड करते हैं कि जॉब की क्या वैल्यू होगी, तो वो जॉब इवेलुएशन भी इसके अंदर ही आएगा, क्योंकि कंपनसेशन एंड मोटिवेशन दोनों है ना यहाँ पे। और परफॉर्मेंस अप्रेजल, परफॉर्मेंस अप्रेजल भी यही होता है ना कि एक एम्प्लॉय ने क्या काम किया, उसके उस परफॉर्मेंस को अप्रेज करना, देखना कि हाँ उसने क्या काम किया है, ठीक है, उसको इवेलुएट करना एक तरीके से कि उसने क्या क्या काम किया है, जो उसको जो स्टैंडर्ड दिए गए थे वैसे उसकी परफॉर्मेंस है या नहीं है, ये इवेलुएट करना, वो परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है। उसके बाद है कंपनसेशन एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि कंपनसेशन कैसे डिसाइड होगा, वो इंसेंटिव्स और बेनिफिट्स क्या क्या दिए जाएँगे, वो सारी चीज़ें हमारी ये मोटिवेशन एंड कंपनसेशन फंक्शन में आ जाएगी। सारे हम ऑपरेटिव फंक्शंस पढ़ रहे हैं, इनका तो आपको मीनिंग पता ही है जो मैनेजरियल फंक्शन थे कि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ठीक है। अब इसमें देख लिया हमने कि प्रोक्योरमेंट यानी कि लेके आए, डेवलपमेंट उनको ट्रेनिंग वगैरह दी, मोटिवेशन से उनको मोटिवेशन एंड कंपनसेशन में उनको मोटिवेशन दिया, कंपनसेशन यानी कि उनको जो भी सैलरी वगैरह जो भी कैसे डिसाइड होगी, मोटिवेशन कैसे दिया जाएगा, जो भी वैल्यूएशन परफॉर्मेंस अप्रेजल, वो हमारे मोटिवेशन एंड कंपनसेशन में आ गए। अब नेक्स्ट जो है वो है मेंटेनेंस फंक्शन।
मेंटेनेंस फंक्शन में क्या होगा कि उनको मेंटेन करने के लिए उनकी हेल्थ, उनकी सेफ्टी, उनकी वेलफेयर और सोशल सिक्योरिटी नीड्स जरूरी है, तो वो सिक्योरिटी नीड्स हमारी मेंटेनेंस फंक्शन में आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद है इंटीग्रेशन फंक्शन। अब देखो इंटीग्रेशन नाम से ही क्लियर हो रहा है कि एक दूसरे से जोड़ना, इंटीग्रेट करना, वो होता है ना। तो इंटीग्रेशन फंक्शन में क्या होगा कि जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं मैनेजर से एम्प्लॉइज, तब क्या क्या चीज़ें होती है, तो वो मैनेज करना। तो देखो इंटीग्रेशन में क्या होगा कि ग्रीवेंसेज, यानी कि अगर कोई शिकायत है कोई एम्प्लॉय की तो उसको कितनी जल्दी उन शिकायतों का समाधान हो रहा है, तो वो ग्रीवेंसेज होंगी। तो वो ग्रीवेंसेज का फंक्शन जो इंटीग्रेशन फंक्शन में आ जाएगा। डिसिप्लिन मेंटेन करके रखना, टीम वर्क, कलेक्टिव बार्गेनिंग। देखो यहाँ पे सारे आपस में मिल के काम कर रहे हैं, तो वो इंटीग्रेटिव फंक्शन में आपको ऐसे याद रखना कि मिल के काम कर रहे हैं तो मिल के काम करने में ये सारी चीज़ें आ जाती है कि टीम वर्क है, कलेक्टिव बार्गेनिंग कि आपस में मिल के डिसाइड कर रहे हैं कि सैलरी क्या होनी चाहिए, वेज क्या होनी चाहिए, वर्किंग आवर्स क्या होनी चाहिए, इन सब चीज़ों के ऊपर जब वो बार्गेनिंग करते हैं एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय, तो उसको कलेक्टिव बार्गेनिंग बोलते हैं। पार्टिसिपेशन के एम्प्लॉय को पार्टिसिपेट करवाना, ये भी इंटीग्रेशन का ही पार्ट हो गया। एम्प्लॉय को एम्पावर करना है, जो एम्पावरमेंट है ना वो आपका मोटिवेशन में भी आ सकता है और इंटीग्रेशन में भी आ सकता है, ठीक है। क्योंकि एम्पावरमेंट में भी ये होता है कि एम्प्लॉय एंगेज होता है खुद से, उसको हम एम्प्लॉय एंगेजमेंट भी बोल सकते हैं, और एंगेजमेंट के थ्रू एम्पावर होता है वो, ठीक है। ट्रेड यूनियंस जो है, क्योंकि ट्रेड यूनियंस के साथ इंटरेक्शन होगा तो वो इंटीग्रेशन फंक्शन में ही आएगा। एम्प्लॉयर की एसोसिएशंस जो है, जैसे ट्रेड यूनियन एम्प्लॉय की एसोसिएशन होती है वैसे ही एम्प्लॉयर्स की भी एसोसिएशन होती है, तो वहाँ पे भी इंटीग्रेशन का फंक्शन हो, हो जाएगा कि आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं वो लोग। और इंडस्ट्रियल रिलेशन मेंटेन करके रखना है। इंडस्ट्रियल रिलेशन में यही हो गया कि एम्प्लॉयर की, यानी कि जो बिजनेसमैन है, मैनेजर है, एक तरीके से ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर है, उसकी, या फिर या हम ये लगा लो कंपनी की एम्प्लॉय के साथ, यानी कि एम्प्लॉयर की एम्प्लॉय के साथ, ट्रेड यूनियंस के साथ, आपस में एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के साथ, एम्प्लॉयज़ की आपस में एम्प्लॉय एम्प्लॉय के साथ, उन सब के रिलेशन को देखना और उनको इम्प्रूव करते रहना, वो हमारा इंडस्ट्रियल रिलेशन होता है। तो ये भी इंटीग्रेशन का फंक्शन आ जाएगा, ठीक है। आपको ये याद रखना कि इंटीग्रेशन में कौन से आएंगे, मेंटेनेंस में कौन से आएंगे ये। और जो इसके अलावा और भी फंक्शंस हो सकते हैं ऑपरेटिव फंक्शन में ही, जो इमर्जिंग इश्यूज हैं, जैसे कि पर्सनल रिकॉर्ड बना के रखना, जो कि ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग हम आजकल देखते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स की अकाउंटिंग है, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स एक वैल्यूएबल एसेट है, हमने देखा तो वैल्यूएबल एसेट है तो उसको एज ए एसेट हमारी उसकी क्या वैल्यू होगी, ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करके रखना, वो सारी चीज़ें, पर्सनल ऑडिट, पर्सनल रिसर्च, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स इन वो information system, H R I S इसको हम बोल सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्स इंफॉर्मेशन सिस्टम हो जाएगा। Job stress, counselling, mentoring, international human resource management, ये भी कुछ ऑपरेटिव फंक्शंस होते हैं एक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर के। तो यानी कि एच आर के फंक्शंस हमारे पहले दो भाग, दो भागों में डिवाइड हुए कि मैनेजरियल फंक्शन और एक ऑपरेटिव फंक्शन। मैनेजरियल में जो मैनेजमेंट के फंक्शंस होते हैं स्टाफिंग को छोड़ के वो, और स्टाफिंग वाले को ब्रॉड हमने फिर ये पांच कैटेगरीज में बांट दिया कि प्रोक्योरमेंट, डेवलपमेंट, मोटिवेशन, मेंटेनेंस और इंटीग्रेशन, ठीक है। इन्हीं की ये एक्सप्लेनेशन थी। आप बस इनका मीनिंग, आपको मीनिंग तो आपको इनका पता ही है क्योंकि आपने इतनी डीप में जब बाकी की चीज़ें पढ़ ली, बस एक बार ये रिवाइज करने के लिए, और यही स्लाइड आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखिए कि principles of human resource management. अब देखो principle of human resource management में आपने क्वेश्चंस में अगर देखा होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो उसमें देखा होगा कि हार्वर्ड के फोर सीज देखे होंगे आपने। हार्वर्ड मॉडल है, उसके फोर सीज दिए हुए हैं हमारे principle of human resource management में। वो क्या क्या है देखिए, हम देखते हैं। देखिए ये है कमिटमेंट, कंग्रुएंस, कॉम्पिटेंस और कॉस्ट इफेक्टिवनेस। ये कमिटमेंट एक हो गया, ये कंग्रुएंस दो हो गया, ये तीसरा कॉम्पिटेंस और फोर्थ जो है वो है कॉस्ट इफेक्टिवनेस। तो ये चार सीज जो हैं ये होते थे Harvard model of human resource management, यानी कि Harvard model of human resource management के फोर सीज कौन से कौन से हैं? Commitment, congruence, competence and cost effectiveness. लेकिन आजकल ये फोर सीज जो है वो टेन सीज बन गए हैं, और वो टेन सीज कौन कौन से हैं वो ये हैं। आपको ये फोर सीज तो पक्का याद रखने हैं नाम इनके कि फोर सीज में कौन से कौन से आते हैं, commitment, congruence, competence, cost effectiveness, ठीक है। और उसके बाद अगर टेन सीज भी आप अगर नाम याद रख सको, लेकिन पढ़ तो लेना, ध्यान रह जाएगा कि क्या है जो ये तो थे ही कि हमारे कमिटमेंट, कंपिटेंस, कॉस्ट इफेक्टिवनेस भी आ गया इसमें। कुछ चीज़ें और होगी कि comprehensive credi comprehensiveness, credibility, communication, control, change, commitment और कॉस्ट इफेक्टिवनेस तो वही वाला आ ही गया। और दूसरा है कॉम्पिटेंस जो उसमें पहले भी था, और क्रिएटिविटी और कोहेरेंस, और कोहेरेंस और जो हमारा कंग्रुएंस हमने जो पढ़ा, कंग्रुएंस ही पढ़ा था ना इसमें हमने, हाँ कंग्रुएंस, ये सेम ही चीज़ होगी कि वो आपस में हारमोनी जो उनमें कितनी ज़्यादा है तो वो कंग्रुएंस होता है, और वही कोहेरेंस भी वही सेम सा काम होता है। तो ये जो है हमारे principles of human resource management है, ठीक है। आपको ये नाम नाम याद रखने हैं बेसिकली, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के टेन सीज कौन से हैं और फोर सीज कौन से हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो है हमारा role of human resource management. Human resource manager जो है उसके रोल क्या क्या है, देखो उसके जैसे फंक्शंस हैं वैसे ही सिमिलर टाइप के ही हैं रोल भी। अगर आपको फंक्शन समझ आ गए तो रोल भी समझ आ ही जाएंगे। तो देखिए रोल भी वैसे ही है कि कुछ है एडमिनिस्ट्रेटिव रोल और कुछ जो है वो है ऑपरेशनल रोल्स। तो एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स आपको ये पॉइंट तो पक्का याद रखने कि एडमिनिस्ट्रेटिव में कौन सा आएगा और ऑपरेशनल रोल्स में कौन से आएंगे, जैसे कि ऑपरेटिव फंक्शन और मैनेजेरियल फंक्शंस कौन कौन से थे अलग अलग। वैसे ही एडमिनिस्ट्रेटिव रोल में क्या क्या आएंगे कि पॉलिसी मेकर है, क्योंकि देखो एडमिनिस्ट्रेटिव का जो काम होता है वो टॉप लेवल मैनेज मैनेजमेंट के पास ही होता है ना, तो वो क्या क्या करते हैं, वो पॉलिसी मेकिंग करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपर्ट्स होते हैं ये। दूसरा ये एडवाइस देते हैं, एडवाइज़र का काम करते हैं। हाउस कीपर्स जो होते हैं, हाउस कीपर्स का मतलब क्या होगा कि ये administrative roles of personnel management in managing the show include recruiting, pre employment testing, reference checking, employee survey, time keeping, wage salary administration, यानी कि जो पूरा घर, जैसे एक तरीके से ह्यूमन रिसोर्स का जो मेन जो सारा काम, जैसे घर का जो सारा काम होता है ना रख रखाव का, वैसे ह्यूमन रिसोर्स का जो भी सारा रख रखाव का काम है ना बेसिकली वो सारा एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में आ जाता है, मेन मेन जो काम है। बाकी डिटेल में जब ऑपरेशनल फंक्शन में आ जाएगा, ठीक है, जिसको हम ये बोलते हैं ना कि एक होता है टैक्टिकल और एक होता है हम टास्क ओरिएंटेड जिसको हम बोल देते हैं, वो हमारा ऑपरेशन में आ जाएगा। लेकिन बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव में हमारा ये सारे रोल्स आ जाएंगे कि पॉलिसी मेकर है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपर्ट है, एडवाइजर है, हाउस कीपर है, काउंसलर है, ठीक है, उसके अलावा वेलफेयर ऑफिसर है, लीगल कंसल्टेंट है, ये सारा जो हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव रोल हो जाएंगे ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर के। ऑपरेशनल रोल्स कौन से हो जाएंगे, रिक्रूटर है, ठीक है, ट्रेनर और डेवलपर है, ये वही स्पेसिफिक हो गया अलग अलग से आपकी ह्यूमन रिसोर्स के स्पेसिफिकली, जैसे टास्क ओरिएंटेड जिसको हम बोल सकते हैं कि क्या क्या टास्क होते हैं, रिक्रूटमेंट करना होता है, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट करना होता है, कोऑर्डिनेशन करना होता है, मीडिएटर होता है जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर है वो मीडिएशन का काम करता है, जैसे टू एम्प्लॉयज़ के बीच में या दो ग्रुप है एम्प्लॉय के उनके बीच में, तो उन हारमोनी बनाए रखने के लिए उनके बीच में मीडिएटर का काम करता है। और एम्प्लॉयज़ का चैंपियन भी होता है, ठीक है, एम्प्लॉय चैंपियन होता है क्योंकि उसी को देख के वो जैसे एक तरीके से लीडर होता है उनका, तो एम्प्लॉय चैंपियन हो गया कि लीडर होगा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर, उसी को देख के जो एम्प्लॉय है वो काम करेंगे, जिस जिस तरीके से वो काम करवाना चाहे, क्योंकि एक लीडर यही होता है ना कि वो कितने अच्छे से दूसरों से काम करवा सकता है, वो लीडर होता है। तो वो एम्प्लॉय जो ह्यूमन रिसोर्स और लीडर चैंपियन ही होता है एक तरीके से। तो ह्यूमन रिसोर्स जो मैनेजर्स जो हैं, एचआर मैनेजर्स जो है वो एम्प्लॉयज़ के चैंपियन होते हैं, वही उनमें कंपनी का मोराल और ये सारी चीज़ें उन, उनके अंदर लाते हैं, ठीक है। अब तीसरा एक और रोल भी आ जाता है, स्ट्रेटेजिक रोल। स्ट्रेटेजिक रोल में बेसिकली यही है कि जो मेन फंक्शन जैसे परफॉर्म करने होते हैं, जैसे कि वो एक तरीके से चेंज एजेंट का काम करते हैं। स्ट्रेटेजिक में यही सारी चीज़ें आती हैं कि चेंज एजेंट का काम करते हैं वो, और कोई भी जैसे स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेना होता है जो इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि लॉन्ग टर्म के लिए कोई डिसीजन लेना है तो वो स्ट्रेटेजिक रोल में आ जाएगा। बेसिकली वैसे ये एडमिनिस्ट्रेटिव और स्ट्रेटेजिक थोड़ा सा सिमिलर सा ही, क्योंकि टॉप लेवल मैनेजमेंट पे ही एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन होता है, टॉप लेवल मैनेजमेंट पे स्ट्रेटेजिक होता है। बस स्ट्रेटेजिक में आप ये याद रखना कि लॉन्ग टर्म होता है, कुछ चेंज करना हो हमें इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, बिजनेस इन्वायरमेंट, तो ह्यूमन रिसोर्स का भी इन्वायरमेंट होता है, जैसे मार्केटिंग का भी इन्वायरमेंट होता है वैसे ह्यूमन रिसोर्स का भी इन्वायरमेंट होता है, क्योंकि पूरा बिजनेस का ही इन्वायरमेंट होता है ये, कि आसपास के लोगों से कैसे इन्फ्लुएंस होते हैं, जो न्यू ट्रेंड्स आ रहे हैं उनसे इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, तो उन सब चीज़ों को लेके मैनेज करना, उन सब के लिए प्लान बनाना, वो हमारा स्ट्रेटजिक प्लानिंग होता है। वही स्ट्रेटजिक रोल फिर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को भी जो है पे करना होता है, वो भी उसको भी रोल जो है वो परफॉर्म करना होता है। तो चेंज एजेंट का काम करते हैं, स्ट्रेटजिक पार्टनर होते हैं, ठीक है, ये दो ही मेन होते हैं स्ट्रेटेजिक रोल में तो। और एडमिनिस्ट्रेटिव में हमने देख ही लिए थे कि एडमिनिस्ट्रेटिव में एक बार फिर से देख लेते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव में हमने पॉलिसी मेकर देखा, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपर्ट्स होते हैं, एडवाइजर होते हैं, हाउस कीपर होते हैं, काउंसलर होता है कि उनकी काउंसलिंग करते हैं ना, जैसे एक तरीके से कि एम्प्लॉय को अपना सा फील हो जहाँ पे अपने सारे डिस्कशन कर सके, हेल्थ, फैमिली, फाइनेंशियल, सोशल, इन सब चीज़ों से रिलेटेड उनकी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन देने वाला काउंसलर भी होता है, वेलफेयर ऑफिसर भी होते हैं क्योंकि उनकी वेलफेयर की ध्यान रखते हैं तो उनके लिए हॉस्पिटल्स, कैंटीन्स, इन सब चीज़ों की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाते हैं, और लीगल कंसल्टेंट भी होते हैं। ऑपरेशनल में तो बिल्कुल जो ह्यूमन रिसोर्स के ऑपरेशनल फंक्शन आप बिल्कुल आंख बंद करके जो सोचोगे ना कि ह्यूमन रिसोर्स क्या काम करता है, रिक्रूटमेंट करता है, उनकी ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट करता है, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन की आपस में काम सही से कर रहे हैं वो नहीं कर रहे हैं, आपस में दो ग्रुप, दो तीन ग्रुप से उनसे काम करवाना है, दो तीन टीम है तो उनके बीच में मीडिएटर का काम करेंगे, ठीक है, और एम्प्लॉय का चैंपियन होगा, ठीक है। ये थे हमारे ह्यूमन रिसोर्स के रोल। अब जो नेक्स्ट जो हमारा काम आ जाता है वो है जॉब एनालिसिस। ये हमारा प्रोक्योरमेंट फंक्शन में आता है। हमने देखा था कि जॉब एनालिसिस हमारा प्रोक्योरमेंट में आता है। देखो जॉब एनालिसिस सबसे पहला काम, वैसे इससे भी पहला काम जो होता है वो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग होता है। एक बार हम वही देख लेते हैं पहले प्लानिंग कि ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग क्या चीज़ होती है, फिर उसके बाद हम जॉब्स एनालिसिस पे आएंगे। देखिए सबसे पहला जो काम होता है ना ह्यूमन रिसोर्स का, वो जो ये एचआर प्लानिंग से ही स्टार्ट होता है। और एचआर प्लानिंग का क्या मतलब है? एचआर प्लानिंग का मतलब है कि right number of qualified people right job पे राइट टाइम पे हों। जो ये लाइन लिखी हुई है यहाँ पे कि right number of qualified people into right job at right time हो, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको हम मीट कर सके। तो इसलिए ह्यूमन, जो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग है वो क्या है कि हम ये देखें कि कितने हमें एम्प्लॉयज चाहिए, यानी कि राइट नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ किस टाइम पे चाहिए, किस डिपार्टमेंट में चाहिए, वो सारी चीज़ें डिसाइड करना पहले से, उनकी फोरकास्टिंग करना, फिर डिमांड की फोरकास्टिंग करना, फिर सप्लाई की कि सप्लाई कहाँ से आएगी इन ह्यूमन रिसोर्स की, तो वो सारी चीज़ों की प्लानिंग करना, उसको ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग बोलते हैं। तो इसमें हम यही चीज़ें देखो, कुछ ऐसे क्वेश्चंस के आंसर देते हैं कि हमें कितने एम्प्लॉय चाहिए, how many employee we need, कहाँ पे क्या क्या उनमें स्किल्स होनी चाहिए, कौन सी स्किल्स उनमें होनी चाहिए, ये देखते हैं। अ, हमें एम्प्लॉय जो है वो कहाँ पे चाहिए, उनकी लोकेशन, डिपार्टमेंट यानी कि किस डिवीजन या किस डिपार्टमेंट में चाहिए है, when do we need employees, किस टाइम पे चाहिए हमें, कि ये जैसे तीन मंथ बाद चाहिए, अभी चाहिए, एक साल बाद चाहिए, कि कब चाहिए, टाइम उनका क्या होगा और कितने टाइम तक के लिए चाहिए, कि परमानेंट चाहिए है, टेम्पररी चाहिए, कैसे हमें एम्प्लॉय चाहिए। तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर जो है वो हमें ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग देती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यही चीज़ डिसाइड करेंगे ना कि ह्यूमन रिसोर्स हमें कहाँ चाहिए, क्या कितने चाहिए, क्यों चाहिए, ठीक है। तो इसकी फीचर्स देख लेते हैं एक बार। ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की फीचर्स क्या क्या कि ये फॉरवर्ड लुकिंग फंक्शन है, ठीक है, और ऑर्गेनाइजेशन की नीड के साथ सिंक करते हैं, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव है उनको अचीव करने के लिए ही ह्यूमन रिसोर्स में कितने चाहिए हमें वो देखते हैं हम, ठीक है। और tune with corporate plan, corporate plan के साथ इंटीग्रल पार्ट है, क्योंकि कॉर्पोरेट प्लान का ओवरऑल प्लान का ही पार्ट हो गया ना कि एचआर प्लानिंग भी है हमारी। प्रोएक्टिव है, ये पहले से ही हम देखते हैं। देखो प्लानिंग हमेशा प्रोएक्टिव ही होती है कि कुछ काम हुआ नहीं है उसको करने, अ, मतलब फ्यूचर के लिए हम पहले से सोच के चल रहे हैं जब कुछ, तो उसको हम प्रोएक्टिव बोलते हैं। रिएक्टिव यानी कि जो कुछ हो चुका है फिर उसको बाद में एनालाइज करना, जैसे कि कंट्रोलिंग होता है, लेकिन प्लानिंग तो प्रोएक्टिव होता है, तो ये प्रोएक्टिव फंक्शन है।
Get qualified people at right time, ये चीज़ इसका मेन ऑब्जेक्टिव था ही कि हमने देखा कि राइट पीपल राइट टाइम पे हो। अगर ऐसी लाइन लिखी आ जाए कि राइट पीपल हो राइट टाइम पे और राइट प्लेसेस पे, तो वो क्या होती है, तो वो हमारी ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग होती है, ठीक है, जो ये इंश्योर करती है। अब ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की प्रोसेस जो है वो आपकी इंपॉर्टेंट है। प्रोसेस में देखो क्या आएगा, प्रोसेस में सबसे पहले हम डिमांड डिसाइड करेंगे, फोरकास्ट करेंगे डिमांड ह्यूमन रिसोर्स की क्या है, और अब वो डिमांड देखेंगे कि अलग अलग जो भी हमारे इंटरनल जो जैसे डिपार्टमेंट्स है तो हर डिपार्टमेंट में कितनी कितनी डिमांड है, ठीक है। तो उसके ये तो हम पहले सबसे पहले फोरकास्ट करेंगे हमारी डिमांड क्या है, ठीक है। उसके बाद अब ये देखो डिमांड को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स हो सकते हैं। फैक्टर्स में एक्सटर्नल फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ऐसे क्वेश्चंस भी आ जाते हैं डीप में कि आ, कौन से एक्सटर्नल फंक्शंस फैक्टर्स नहीं हैं या कौन से एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो कि हमारी डिमांड ऑफ ह्यूमन रिसोर्स है उसको अफेक्ट करते हैं। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं, क्योंकि देखो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा तो ज़्यादा इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ होंगी, ज़्यादा हम हमें ग्रोथ के चांसेस होंगे, ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा होंगे तो हमें ह्यूमन रिसोर्स की भी ज़्यादा डिमांड होगी, ठीक है। तो वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की स्टेज कौन सी है वो हमें अफेक्ट करती है हमारी, क्योंकि एक्सटर्नल है तो एक्सटर्नल में एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के फैक्टर्स आ जाएंगे ना, तो वो ये हो गए। पॉलिटिकल, लीगल और सोशल जो या फिर टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जो हैं, ये पॉलिटिकल चेंजेस जो है या हमारे कोई लॉज जो चेंज हो रहे हैं, लीगल जो चेंजेस हो रहे हैं, उन उनसे भी हमारा जो है डिमांड अफेक्ट होती है कि उसके अकॉर्डिंग ही हमें रखना पड़ता है। कंपटीशन का भी इफेक्ट पड़ता है क्योंकि कॉम्पिटिटर्स ज़्यादा हैं, कैसे हैं, अगर कॉम्पिटिटर भी हमारे जैसे ह्यूमन रिसोर्स की उनकी डिमांड कर रहे हैं, अगर मान लो किसी में शॉर्टेज है, कहीं पे लेबर की शॉर्टेज है, ऐसी मार्केट में हम काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे कॉम्पिटिटर की ह्यूमन रिसोर्स के लिए क्या स्ट्रेटजी है हमारी, क्या होगी, उसके उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। और ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स कौन कौन से हो सकते हैं जो कि अफेक्ट करते हैं हमारी डिमांड को, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन की खुद की प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स खुद के, ये नहीं देखते हम कि माइक्रो में इंटरनल इन्वायरमेंट में फिर हमारे ऑर्गेनाइजेशन का खुद का स्ट्रक्चर कैसा है, ये सब चीज़ें भी अफेक्ट करती हैं। उसके अलावा वर्कफोर्स फैक्टर्स हो सकते हैं जैसे रिटायरमेंट, टर्मिनेशन, फोरकास्टिंग टेक्निक। अब देखो जो हमने ये देखा ना कि डिमांड फोरकास्टिंग करेंगे हम, अब डिमांड फोरकास्टिंग के ये तो फैक्टर्स हो सकते हैं, उसके अलावा फोरकास्टिंग टेक्निक्स क्या हो सकती हैं। अब फोरकास्टिंग टेक्निक में देखो कि हम कैसे फोरकास्ट करेंगे कि कितनी डिमांड है, कैसे इस चीज़ को एनालाइज मतलब कि एक तरीके से समझेंगे, कंक्लूजन तक पहुंचेंगे कि हमें इतनी डिमांड है ह्यूमन रिसोर्स की। तो इसके बहुत सारे मेथड्स होते हैं, उन मेथड्स में से ये एक है जैसे कि जजमेंटल मेथड। जजमेंटल मेथड में यानी कि हम एक्सपर्ट्स की सलाह लेते हैं कि एक्सपर्ट्स जो बताते हैं कि हाँ इतना, देखो जजमेंट जहाँ पे आ गई यानी कि वहाँ पे एक्सपर्ट की सलाह ले रहे हैं, ठीक है। तो हम एक्सपर्ट की जजमेंट लेते हैं, यानी कि उनकी सलाह लेते हैं कि वो बोलते हैं कि हाँ इतनी की डिमांड है हमारी, इतनी की होनी चाहिए, तो वो उतना ले लेते हैं। उसके अलावा ट्रेंड एनालिसिस, ट्रेंड एनालिसिस यानी कि ये देखते हैं कि पिछले साल कितने रिक्रूट किए थे, इस साल भी हमें इतने ही रिक्रूट करने पड़ेंगे, यानी कि तो ट्रेंड एनालिसिस देखते हैं। उसके अलावा मैथमेटिकल मॉडलिंग हो सकता है कि मैथमेटिकल मॉडल्स जैसे regression, optimization model, budget planning analysis, ये सब करके कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला के थ्रू हम कैलकुलेट करते हैं कि इतनी डिमांड चाहिए हमें, ठीक है। कंप्यूटर मॉडल्स के थ्रू हम कर सकते हैं कि हमें इतनी जो है ह्यूमन रिसोर्स की डिमांड हो सकती है, ठीक है।
अब ये थे कुछ मेथड्स, इसमें डेल्फी टेक्निक भी आ जाती है आपकी जजमेंटल में के अगर हम टाइप्स देखें तो, या फिर जैसे वो नहीं होती डिसीजन मेकिंग की टेक्निक्स जिसमें आपके सारे ही आ जाते हैं कि जैसे हम ब्रेन स्टॉर्मिंग के थ्रू देख रहे हैं कि वैसे ब्रेन स्टॉर्मिंग और ये सारी क्वालिटेटिव टेक्निक्स होती हैं जिनसे हम, वैसे जजमेंट भी क्वालिटेटिव होती है एक तरीके से, लेकिन इन सबसे हम पता लगा सकते हैं क्योंकि एक्सपर्ट्स एक्सपर्ट्स अगर बताएंगे कि हमें इतने ह्यूमन रिसोर्स की नीड है तो वो हमारी हो जाएगी। डेल्फी टेक्निक जैसे कि हम मीनिंग यहाँ यहीं पे देख लेते हैं क्योंकि आपके मैनेजमेंट में तो आएंगे ही ये चीज़ें कि डेल्फी टेक्निक और ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होती है। तो देखो डेल्फी टेक्निक है, यानी कि डेल्फी का मतलब है कि जो ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स हैं और उन ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स को आपस में नहीं पता कि कौन क्या बता रहा है, ठीक है, तो आपस में एक दूसरे को वो नहीं जानते, अनोनिमस है, यानी कि एक दूसरे को नहीं जानते कि वो क्या, कौन क्या बता रहा है, और सारे इसीलिए अपना बिल्कुल फ्रीली अपना ओपिनियन देते हैं। अब वो ह्यूमन रिसोर्स की डिमांड के लिए भी अपना फ्रीली ओपिनियन देंगे कि हाँ इतने की डिमांड होनी चाहिए, दूसरे वाला एक्सपर्ट अलग बताएगा, तीसरे वाला अलग बताएगा, और उनको आपस में नहीं पता कि किसने कौन सा क्या बताया है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि उनको इतना वो इन्फीरियरिटी नहीं होता कि एक तरीके से कि ये लगे उनको कि ना कि तेरे बारे में ये क्या सोचेंगे, वो जज करेंगे, या मतलब ऐसे कोई आइडिया दे। जब हम डिसीजन मेकिंग में डेल्फी टेक्निक का इस्तेमाल करते तब ज़्यादा समझ में आता है वहाँ पे कि हम डिसीजन के लिए कोई भी आइडिया दे रहे हैं, अब वो आइडिया जनरेशन की टेक्निक होगी एक तरीके से डेल्फी टेक्निक। अब आइडिया हम दे रहे हैं जब हमें ये लगे कि सामने वाले और भी सुन रहे हैं हमारे बाकी के, तो वो सुन के अपना और अच्छा आइडिया दे देंगे या फिर हमारे आइडिया को जज करेंगे। तो ऐसी चीज़ डेल्फी में नहीं होती क्योंकि डेल्फी में पता नहीं होता कि किसने क्या बात बोली है, तो वो डेल्फी होती है। और ब्रेनस्टॉर्मिंग उल्टा होता है इससे थोड़ा सा है कि वहाँ पर सबको पता होता है क्योंकि सारे आपस में आमने सामने बैठे होते हैं और अपना अपना आइडिया बता रहे होते हैं, तो वो ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है। वैसे बस है सेम ही कि ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स है उनसे ओपिनियन लिया जा रहा है, ठीक है, डेल्फी में भी और ब्रेनस्टॉर्मिंग में भी, ठीक है। और जजमेंटल, वैसे जजमेंटल का ही पार्ट भी हो सकता है ये, क्योंकि जजमेंट में हम एक्सपर्ट्स की सलाह ही ले रहे हैं, एक एक्सपर्ट की ले रहे होते हैं तो वो सीधा जजमेंट बोल दो उसको, और डेल्फी और टेक्निक में ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स हो जाते हैं डेल्फी और ब्रेनस्टॉर्मिंग में, ठीक है। तो इन सब के थ्रू हम ये देखते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स की कितनी डिमांड है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो हमारी सप्लाई है उसकी फोरकास्टिंग करते हैं। अब सप्लाई दो तरीके से हो सकती है, हमारी इंटरनल सप्लाई भी हो सकती है, यानी कि इन एक ही डिपार्टमेंट में मान लो कोई डिमांड थी तो दूसरे डिपार्टमेंट से क्या पता सप्लाई हो जाए, तो इंटरनल सप्लाई हो सकती है। तो इंटरनल सप्लाई हमारी जैसे कि ट्रांसफ़र, प्रमोशन, ठीक है, उनसे हो सकती है हमारी इंटरनल सप्लाई। इसके अलावा जो हमारी फोरकास्टिंग टेक्निक्स इंटरनल सप्लाई इनके थ्रू, या फिर हमारी एक्सटर्नल सप्लाई हो सकती है। ये बीच में ही वो आ गया था कि फोरकास्टिंग टेक्निक के जैसे सप्लाई फॉर डिमांड फोरकास्ट की, वैसे ही सप्लाई भी फोरकास्ट कर सकते हैं, और ये डिमांड फोरकास्टिंग में भी आ जाएंगे ये आपके मेथड्स, ठीक है। कि फोरकास्टिंग टेक्निक्स क्या क्या हो सकती हैं, जैसे स्टाफिंग टेबल्स के through, Markov analysis, skill inventory के थ्रू भी हम पता लगा सकते हैं कि, और ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये हमारी क्वांटिटेटिव टेक्निक्स है एक तरीके से फोरकास्टिंग की, जो जजमेंटल, डेल्फी, ब्रेनस्टॉर्मिंग, ये जो है ये हमारी क्वालिटेटिव टेक्निक्स हैं, और क्वांटिटेटिव है ये staffing table, Markov analysis. Markov analysis में क्या होगा कि करंट सिचुएशन के बेस पे फ्यूचर की प्रेडिक्ट कर रहे हैं हम कोई चीज़, तो वो मार्को एनालिसिस हो गया। स्टाफिंग टेबल में हम स्टाफ की पूरी टेबल बना रखी है हमने, जिसमें उनकी सारी चीज़ें लिख रखी हैं एक तरीके से कि ये, ये स्किल्स हैं इनके अंदर, ये, ये एक्सपीरियंस, क्वालिफिकेशन, ये सारी चीज़ें हैं हमारे एम्प्लॉय के पास, तो उनके, उनसे हम देखेंगे। स्किल इन्वेंट्री भी वही होता है एक तरीके से कि जो हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स हैं उनके अंदर नॉलेज, स्किल, एबिलिटी कितनी है, उस सब का रिकॉर्ड जो होता है वो स्किल इन्वेंट्री होता है। यानी कि हम इसमें ये देखेंगे कि हमारे पास कितनी स्किल इन्वेंट्री है और हमें कितनी रिक्वायर्ड है, ठीक, उसके बेस पे हम फोरकास्टिंग करते हैं, तो ये होता है। और इसके अलावा एक्सटर्नल, देखो ये हमने, ये तो थी फोरकास्टिंग की टेक्निक, इनको आप उनके साथ ही लिंक करके देखना, जो जजमेंटल और डेल्फी, मार्को एनालिसिस या फिर मैथमेटिकल जो हमने देखी थी टेक्निक्स, वही उन्हीं के जैसे ये स्टाफिंग टेबल, मार्को एनालिसिस और स्किल इन्वेंट्री होती है। और सप्लाई की जब बात आई तो इंटरनल सप्लाई में ट्रांसफ़र, प्रमोशन और डिमोशन, ये सारी चीज़ें, टर्मिनेशन, रिटायरमेंट, डेथ, ये सारी चीज़ें, ये देखो इसमें, इसके, इसमें आपको दिख भी रहा है कि इनफ्लोज कैसे हो सकते हैं, इंटरनल इनफ्लोज इनके थ्रू हो सकते हैं कि ट्रांसफर हो सकता है, प्रमोशन हो सकता है, न्यू, न्यू रिक्रूटमेंट हो सकता है, ये न्यू रिक्रूटमेंट अब ये एक्सटर्नल सप्लाई से हो गया, ठीक है, रिकॉल्स हो सकता है या फिर, और इनसे आउटफ्लो कहाँ होगा एम्प्लॉयज़ का, अब आउटफ्लो इनकी प्रमोशन कर दिया तो वो दूसरी जगह पे चले गए, तो जो उनकी पहली वाली पोजीशन थी वो तो खाली हो गई, टर्मिनेशन हो गया तो रिटायरमेंट, डेथ या ले ऑफ्स हो गए, तो इनसे हमारी सप्लाई कम होगी यानी कि आउटफ्लो होगा। और फिर हम ये गैप देखते हैं कि कितना हमारा अब गैप रह गया इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों को मिला के, और फिर हम उनके लिए फिर जॉब एनालिसिस, वो डिस्क्रिप्शन तैयार करते हैं, फिर रिक्रूटमेंट सिलेक्शन, वो सारी चीज़ें हम फिर करते हैं। तो एक्सटर्नल सप्लाई और इंटरनल सप्लाई हमने दोनों देख ली कि एक्सटर्नल हमें कैसे कैसे आ सकती है, हमें कितनी हमें एक्सटर्नली चाहिए और कितनी हमारी इंटरनली फुलफिल हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद हम यानी कि गैप डिटरमाइन कर लिया, यानी कि क्या क्या काम किया हमने। सबसे पहले फोरकास्ट किया, डिमांड फोरकास्ट किया, उसके बाद सप्लाई फोरकास्टिंग की, दो ही स्टेप किए हैं, उनकी वो डिटेल थी कि डिमांड फोरकास्टिंग के टेक्निक कौन कौन सी है और जो सप्लाई जो है वो इंटरनल और एक्सटर्नल के टाइप्स हो गए उसके। तो यानी कि दो काम किए, पहले डिमांड फोरकास्ट, सप्लाई फोरकास्ट, और फिर उसके बाद हमने गैप आइडेंटिफाई कर लिया कि डिमांड और सप्लाई में कितना गैप है और उस गैप को हम अब फुलफिल करने के लिए रिक्रूटमेंट करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद यानी कि फॉर्मुलेटिंग प्लान, तो ये चार ही स्टेप होते हैं हमारे, अ, अ, प्लानिंग के, एचआर प्लानिंग के, demand forecasting, supply forecasting, identifying the gap, man powering gap और मैन पावर गैप सॉरी, और फिर उसके बाद फॉर्मुलेटिंग द एचआर प्लान्स, ठीक है। फिर एचआर प्लान हम फॉर्मुलेट कर देते हैं। अब देखो एचआर प्लान जो है ना वो टा-, कुछ टाइप हैं उसके कि रिक्रूटमेंट प्लान के कितने रिक्रूटमेंट करने हैं हमें, ठीक है। It will indicate the number and types of people required when they are needed, कि कब चाहिए, कितने एम्प्लॉयज हमें चाहिए, तो वो रिक्रूटमेंट प्लान हो गया उसके लिए। रीडेप्लॉयमेंट प्लान, देखो रीडेप्लॉयमेंट प्लान क्या हो सकता है कि प्रोग्राम फॉर ट्रांसफरिंग और retraining existing employees for new jobs. Existing employee को न्यू जॉब्स जब हम दे रहे हैं तो उसको रीडेप्लॉयमेंट बोलते हैं, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट हो गया लेकिन री एम्प्लॉयमेंट हुआ है वो एक तरीके से, यानी कि एम्प्लॉय एग्जिस्टिंग थे बस उनको नई जॉब दी जा रही है, तो वो हमारा रीडेप्लॉयमेंट हो जाएगा। उसके बाद है रिडंडेंसी प्लान। अब देखो रिडंडेंसी प्लान क्या है कि it will indicate who is redundant, when, where and the plan for retraining where this is possible, plan for golden handshake, retrenchment and lay off. यानी कि कौन रिडंडेंट हो गए, यानी कि जो अब हमारे काम के नहीं रहे, तो अब उनके साथ गोल्डन हैंडशेक करना, यानी कि उनको वॉलंटरी रिटायरमेंट दे देनी। गोल्डन हैंडशेक का मतलब यही होता है कि वॉलंटरी रिटायरमेंट हम जब दे रहे होते हैं तो वो गोल्डन हैंड, वो उसको हम बोलते हैं गोल्डन हैंडशेक। रिट्रेंचमेंट हो सकता है जब हम छटनी करते हैं, या फिर ले ऑफ, इनके थ्रू रिडंडेंसी प्लान यानी कि निकालने का जो प्लान बनाते हैं वो रिडंडेंसी प्लान हो गया। उसके अलावा ट्रेनिंग प्लान हो, हो सकता है कि ट्रेनिंग देनी है एम्प्लॉयज़ को, तो उससे रिलेटेड। तो एचआर प्लान हमारे ये इन ये इतने टाइप्स के हो सकते हैं कि रिक्रूटमेंट का प्लान, कि रिक्रूटमेंट करनी है, कितनों की करनी है, कहाँ करनी है, ठीक है। रीडेप्लॉयमेंट की एग्जिस्टिंग को ही नई जॉब्स में लेके आना है। रिडंडेंसी प्लान यानी कि निकालना है उनको, निकालने के लिए गोल्डन हैंडशेक हो सकता है, रिट्रेंचमेंट, ले ऑफ कोई भी हो सकता है, ठीक है। और ट्रेनिंग प्लान यानी कि उनको ट्रेनिंग देनी है। तो ये हमारे एचआर प्लान है, इनको फॉर्मुलेट करेंगे। इसके अलावा और भी प्लान है, प्रोडक्टिविटी प्लान कि एम्प्लॉय की प्रोडक्टिविटी को, it will indicate reason for employee productivity और reducing the employee cost through work simplification, mechanisation, productive bargaining, incentive, profit sharing. यानी कि जैसे ट्रेनिंग में हमने जो एम्प्लॉई है उनकी वर्किंग, उनकी स्किल्स को बढ़ाया, ठीक है, एक तरीके से प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए बढ़ाया ट्रेनिंग में, इनकी उनकी जॉब के लिए उनको ट्रेनिंग दी। और प्रोडक्टिविटी प्लानिंग में क्या होगा कि स्पेसिफिकली उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए उनको ट्रेनिंग तो दे ही रहे हैं, उसके साथ साथ उनको और क्या इंसेंटिव्स दे सकते हैं हम, उनके अंदर मोटिवेशन, जैसे जॉब डिजाइन को हम इम्प्रूव कर सकते हैं जिससे कि वो प्रोडक्टिविटी उनकी बढ़े, ठीक है। तो कुछ चेंज करना उसमें, मैकेनाइजेशन करना, सिंप्लीफिकेशन करना उनके वर्क को ताकि उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ सके, तो उससे रिलेटेड प्लानिंग करना। रिटेंशन प्लान कि उनको एम्प्लॉय को रिटेन करके रखना है, तो उनके it will indicate the reason for employee turnover and show strategy to avoid wastage through compensation policy, change in working requirement, improvement in working condition, इन सब के थ्रू हम रिटेंशन प्लान रखते हैं कि इनके एम्प्लॉय का टर्नओवर को हम कैसे कम कर सकते हैं। टर्नओवर क्या होता है कि वो छोड़ के जाते हैं तो वो टर्नओवर हो गया ना कि एक साल में कितने एम्प्लॉय छोड़ के जा रहे हैं आ रहे हैं, वो टर्नओवर हो गया। उसको रिड्यूस करने के लिए यानी कि एक बार आ गए तो उनको रिटेन करके रखना है, तो उसके लिए क्या क्या प्लान होंगे, तो उसके लिए यही कि उनके अच्छे से कंपनसेशन पॉलिसी होगी, वर्किंग कंडीशन अच्छी होगी उनकी, इंप्रूव करेंगे तो वो रिटेन रहेंगे। और कंट्रोल पॉइंट्स फिर ध्यान में रखना कि टाइम टू टाइम हमें इन सारे प्लान्स में कंट्रोल भी करते रहना है कि कहाँ पे कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, ठीक है। तो ये थी हमारी ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग। अब, अब हम देखते हैं कि जॉब डिजाइन, सॉरी जिसको जॉब एनालिसिस जो था वो अब हम देखते हैं एक बार। देखिए जो जॉब एनालिसिस जो होता है इसके इससे सिमिलर सी चीज़ें ही हमारी, ये तीन नाम होते हैं, जॉब एनालिसिस, एक होता है हमारा जॉब इवेल्युएशन, जॉब डिज़ाइन, ये बिल्कुल, और एक ये, और इसके आगे टाइप्स आ जाते हैं कि जो जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब स्पेसिफिकेशन है, ये सारे क्या क्या होते हैं, ये कंफ्यूज करते हैं बहुत सारे बच्चों को कि देखो जॉब एनालिसिस सबसे पहले देखो इस, इसी को समझ लेते हैं हम कि जॉब एनालिसिस क्या होता है। देखो जॉब को एनालाइज कर रहे हैं कि जॉब क्या है एक्चुअल में, कि जॉब के अंदर क्या क्या काम कर रहे हैं हम, ठीक है। दो काम डिसाइड करेंगे जॉब एनालिसिस में कि क्या क्या काम कर रहे हैं और जो काम करने वाले बंदे हैं उनके अंदर क्या क्या स्पेशल क्वालिटी, उनकी स्किल क्या क्या होनी चाहिए, क्या स्पेसिफिक क्वालिटी होनी चाहिए, ऐसे याद रख लो तो स्पेसिफिकेशन याद रह जाएगा। यानी कि जॉब एनालिसिस के दो पार्ट्स हो गए हमारे, एक तो हो गया हमारा जॉब डिस्क्रिप्शन और दूसरा हमारा हो गया जॉब स्पेसिफिकेशन। तो जॉब डिस्क्रिप्शन यानी कि जॉब को डिस्क्राइब किया कि जॉब में क्या-क्या काम आएगा, और दूसरा हमने ये बताया कि एम्प्लॉय में क्या-क्या स्पेसिफिक क्वालिटी या क्या-क्या स्पेसिफिक एक तरीके से स्किल होनी चाहिए, तो वो हमारा जॉब स्पेसिफिकेशन हो गया। तो जॉब एनालिसिस में हम ये दोनों चीज़ें डिसाइड करते हैं। और वैसे हम देखें तो यानी कि जॉब एनालिसिस में हम ये तीन चीज़ें डिसाइड करते हैं, टास्क एंड ड्यूटीज़ और एक है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। ये हम जॉब एनालिसिस में डिसाइड करते हैं कि क्या-क्या काम होगा, क्या-क्या ड्यूटीज़ होंगी और क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ये चीज़ें हम डिसाइड करते हैं हमारे जॉब एनालिसिस में। अब देखिए जो जॉब एनालिसिस है उसमें सबसे पहले अब हमारा आ गया कि जॉब डिस्क्रिप्शन डिसाइड करेंगे, क्योंकि उसी के पार्ट है ना जॉब एनालिसिस, दो तरीके दो काम कर रहे हैं ना हम, जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब स्पेसिफिकेशन। अब जॉब डिस्क्रिप्शन जो है, जॉब डिस्क्रिप्शन में हम डिस्क्राइब कर रहे हैं कि जॉब क्या क्या होगी, तो जॉब क्या क्या होगी, तो यानी कि जॉब का टाइटल क्या होगा, जॉब की समरी, कि जॉब के बारे में थोड़ा सा लिखेंगे कि ये जॉब इस बारे में है सारी, उसकी छोटी सी समरी, उसका टाइटल ही मेन क्या होगा कि जैसे एचआर मैनेजर की जॉब है या मान लो किसी इंजीनियर की जॉब है, एग्जीक्यूटिव की जॉब है, तो वो एक टाइटल, वो एग्जीक्यूटिव, वो इंजीनियर, वो टाइटल हो गया। फिर उसकी समरी की, जैसे इंजीनियर है तो उस इंजीनियर को क्या क्या काम करने हैं, ठीक है, जूनियर इंजीनियर है मान लो, तो उस जूनियर इंजीनियर को क्या क्या काम करने हैं, उसकी एक समरी। फिर है जॉब एक्टिविटीज़, उसमें डिटेल में उसमें क्या क्या एक्टिविटीज़, क्या क्या टास्क उसके अंदर होंगे, ठीक है, उन सब चीज़ों की डिटेल बताना। उसके अलावा फिर है कि वर्किंग कंडीशंस क्या क्या होंगी, ये चीज़ भी इसमें हम डिसाइड करेंगे। और सोशल इन्वायरमेंट के क्या होगा, यानी कि कैसे इंटरेक्ट करेंगे, इंटरपर्सनल इंटरेक्शंस क्या क्या उसमें ज़रूरी हैं और वर्किंग कंडीशंस क्या होंगी, ये सारी चीज़ें हम उसमें जॉब डिस्क्रिप्शन जो है उसमें डिसाइड करते हैं। इसके अंदर इसका ये आप देख भी सकते हो स्पेसिमेन जॉब डिस्क्रिप्शन का, कि जिसमें हम टाइटल देखते हैं कि जैसे टाइटल था कंपनसेशन मैनेजर, ठीक है, इसका कोड हो गया, डिपार्टमेंट कौन कौन सा हो गया, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट में होगा कंपनसेशन मैनेजर। तो समरी क्या है कि responsibility for design and administration of work employee compensation programme, यानी कि एम्प्लॉय के कंपनसेशन प्रोग्राम को डिजाइन करना और एडमिनिस्ट्रेशन करना, ये मेन काम है इसका। ड्यूटीज, अब डिटेल में ड्यूटीज क्या क्या होंगी कि कंडक्ट करना है जॉब एनालिसिस, जॉब डिस्क्रिप्शन बनाना है, job description and act as chairman of job evaluation committee, और ये सारी चीज़ें जैसे कि क्या क्या काम होगा वो बिल्कुल उनकी डिटेल की क्या क्या टास्क उसमें इन्वॉल्व होंगे वो इसमें दे दी। वर्किंग कंडीशन कैसे होगी कि नॉर्मल होगा, कितने घंटे की होगी, तो एट आवर्स पर डे की होगी और फाइव वीक से फाइव डेज इन ए वीक होगी, ठीक है। तो वो वर्किंग कंडीशंस बता दी कि कितने टाइम से लेके किस टाइम तक काम करना है, वीक में कितने दिन काम करना है, कैसी कंडीशंस होंगी वो बता दिया। और किसको रिपोर्ट करना है, ये देखा ना हमने सोशल इन्वायरमेंट, तो इसमें ये आ जाएगा कि कौन किसको रिपोर्ट करेगा। तो किसको रिपोर्ट करना है, डायरेक्टर को रिपोर्ट करना है और ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट को रिपोर्ट करना है, ठीक है। मेन जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर है उसको रिपोर्ट करना और डायरेक्टर को रिपोर्ट करना है। तो वैसे ही कोई भी जॉब होगी तो उसके लिए ऐसे ही जॉब डिस्क्रिप्शन जो है वो तैयार किया जाएगा। तो ये जॉब डिस्क्रिप्शन हो गया। अब जॉब स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन यानी कि क्या स्पेशल जो क्वालिफिकेशन है वो चाहिए, स्पेसिफिकेशन स्पेशल क्वालिफिकेशन यानी कि, ठीक है, एक तरीके से वो क्या चाहिए, स्पेशल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए वो। तो यानी कि जो एम्प्लॉय है उसके अंदर क्या एजुकेशन होनी चाहिए, उसको उसके पास क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, स्किल क्या है उसमें, नॉलेज एबिलिटी यानी कि इसको हम के एस से भी बोलते हैं कि नॉलेज स्किल और एबिलिटी कितनी है वो। इसके अंदर एसेंशियल एट्रीब्यूट, डिजायरेबल एट्रीब्यूट और कॉन्ट्रा इंडिकेटर्स। जैसे हम कोई भी जॉब देखते नहीं उसकी डिटेल लिखी होती है तो उसमें ये होता है कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी ये होनी चाहिए, कोई एक डिग्री है, जैसे मान लो मैनेजर की कोई जॉब थी तो उसमें यह है कि असेंशियल आपकी क्वालिफिकेशन आपके पास एक मैनेजर की, जैसे कि मैनेजमेंट की डिग्री होनी चाहिए आपके पास, मास्टर्स ऑफ मैनेज मैनेजमेंट होना चाहिए और बिजनेस मैनेजमेंट जो भी होता है वो होना चाहिए। डिजायरेबल एट्रीब्यूट की क्या क्या और डिजायरेबल है कि जैसे मान लो कि दो साल का एक्सपीरियंस और होना चाहिए, वो डिजायरेबल हो गया। कॉन्ट्रा इंडिकेटर की क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो वो कॉन्ट्रा इंडिकेटर्स की ये that will become a handicap to successful job performance, यानी कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, तो वो भी दे दिया कि ये तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ऐसा जैसे कोई फिजिकल जॉब थी उसके अंदर मान लो तो उसमें ये बोल दिया कि इतनी हाइट, इससे कम हाइट तो होनी नहीं चाहिए, तो वो कॉन्ट्रा इंडिकेटर हो गया, ठीक है। तो ये क्या क्या होना चाहिए एसेंशियल्स, ये हम देखते ही हैं कि क्या क्या होनी चाहिए क्वालिफिकेशन, वो क्वालिफिकेशन हमारा स्पेसिफिकेशन होता है, जॉब स्पेसिफिकेशन बोलते हैं हम उसको। और जब हम अभी बात कर लेते हैं कि जॉब इवेल्युएशन और क्या होता है, इससे सिमिलर सा वर्ड हो गया ना, अब ये job analysis, job description, job specification और जॉब इवेल्युएशन। देखो इवेल्युएशन यानी कि वैल्यू डिसाइड करना जॉब की, इवेल्युएशन यानी कि जॉब की वैल्यू डिसाइड करना, वो हमारा जॉब इवेल्युएशन होता है, यानी कि उसकी कितनी सैलरी होनी चाहिए, एक तरीके से उसकी वर्थ क्या होगी जॉब की, वो हमारा जॉब इवेल्युएशन होता है। और जॉब डिजाइन क्या होता है हमारा, जो हमने पहले भी देखा था कि वो मोटिवेशन देने का ये एक तरीका है, यानी कि जॉब डिजाइन क्या है कि जो हम जॉब एनालिसिस कर रहे हैं उसके अंदर क्या क्या टास्क ड्यूटीज़ ये थी ना, इन टास्क ड्यूटीज़ को और भी अच्छे से इस अच्छे से डिजाइन करना, इसमें थोड़ा चेंज लेके आना ताकि जॉब को इंटरेस्टिंग बना सके, वो हमारा जॉब डिज़ाइन होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है हमारी इसमें।
और इसके बाद हमारा आता है कि रिक्रूटमेंट क्या होता है। तो अब हम रिक्रूटमेंट देखते हैं, recruitment and selection. Recruitment and selection में जॉब एनालिसिस कर लिया पहले हमने कि जॉब क्या होगा, क्या क्या चाहिए, क्वालिफिकेशन। अब उसके बाद रिक्रूटमेंट करेंगे। रिक्रूटमेंट में हम क्या करते हैं कि हम एम्प्लॉयज से उनकी एप्लीकेशन मांगते हैं, तो उसको हम बोलते हैं रिक्रूटमेंट। तो रिक्रूटमेंट मीन्स देखो ये फाइंडिंग्स और attracting fairly large number of well qualified applicants for the employer open position, यानी कि एम्प्लॉयर जो भी पोजीशन ओपन करता है, यानी कि जो वैकेंसी लेके आए हैं उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा फेयरली लार्ज नंबर अट्रैक्ट करना वेल क्वालिफाइड एप्लीकेंट्स का, उसको ही हम रिक्रूटमेंट बोलते हैं। अब रिक्रूटमेंट की है ना हमारे पास दो थ्योरीज आती हैं, आपको उनके नाम याद रखने हैं, मीनिंग भी आपको पता होना चाहिए, प्रोस्पेक्टिंग थ्योरी और मेटिंग थ्योरी। देखो मेटिंग थ्योरी सबसे पहले यही देख लो, प्रोस्पेक्टिंग थ्योरी। प्रोस्पेक्टिंग थ्योरी का मतलब है कि हमें प्रोस्पेक्ट, प्रोस्पेक्ट हमने मार्केटिंग में भी पढ़ा था ना कि पोटेंशियल, यानी कि पोटेंशियल कंज्यूमर उसमें था हमारा प्रोस्पेक्ट। यहाँ पे क्या हो गया कि पोटेंशियल एम्प्लॉई, तो यानी कि उस प्रोस्पेक्ट को ढूंढना, बस ये काम है प्रोस्पेक्टिंग थ्योरी के अकॉर्डिंग रिक्रूटमेंट का, यानी कि जो ये अट्रैक्ट करना कि वो हमारी कंपनी में आए, तो वो काम था प्रोस्पेक्टिंग थ्योरी के अकॉर्डिंग। रिक्रूटमेंट का मतलब है कि हमें अट्रैक्ट करना। लेकिन जो मेटिंग थ्योरी है वो क्या बोलती है कि देखो एम्प्लॉई जो है वो भी ढूंढ रहा है कि उसको अच्छे वेल क्वालिफाइड एम्प्लॉयज़ मिल जाए, एम्प्लॉयर जो है वो ढूंढ रहा है कि उसको अच्छे एम्प्लॉई मिल जाएं, और एम्प्लॉई भी ढूंढ रहे हैं कि उनको एक अच्छी कंपनी में अच्छी जॉब मिल जाए। तो दोनों आपस में कंफ्यूज है ना, उसको वो एम्प्लॉयर को अच्छे एम्प्लॉई मिल पा रहे हैं ना एम्प्लॉई को अच्छी जॉब मिल पा रही है। तो उ-, इसलिए मेटिंग थ्योरी क्या बोलती है कि हमें हमारे रिक्रूटमेंट को ऐसे डिज़ाइन करना है ताकि इन दोनों की ही रिक्वायरमेंट है, दोनों की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है, तो दोनों की रिक्वायरमेंट को आपस में सही से मिलाया जा सके, अच्छे से एक फिट बैठाया जा सके कि एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट, एम्प्लॉयर की रिक्वायरमेंट क्या है और एम्प्लॉय को जॉब की जो रिक्वायरमेंट है उन दोनों में, ठीक है। तो ऐसा फंक्शन है कि उन दोनों के बीच में लिंक बनाया जा सके, टू वे ट्रैफिक है, ये एक वन वे नहीं है। वन वे का मतलब तो क्या होगा कि सिर्फ एम्प्लॉयर एम्प्लॉय ढूंढ रहा है, वो वन वे हो गया। और टू वे में क्या हुआ कि एम्प्लॉय भी ढूंढ रहे हैं, तो उन दोनों को किस तरीके से अच्छे से, अ, मिलाया जा सकता है, उन दोनों में लिंक बैठाया जा सकता है कि एम्प्लॉय भी ढूंढ रहा है, एम्प्लॉयर भी ढूंढ रहा है उनमें, ठीक है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स भी आजकल आ गए हैं ना, वो रिक्रूटमेंट के इस मीटिंग थ्योरी के अकॉर्डिंग आए हैं कि जैसे हम लिंक्डइन भी देखते हैं कि, या फिर और भी जैसे नौकरी डॉट कॉम और ये सारी, ये क्या करते हैं कि यहाँ पे एम्प्ल-, जो एम्प्लॉय है वो रजिस्टर करवा लेते हैं अपने आप को, और एम्प्लॉयर भी करवा लेते हैं, और फिर वो इन दोनों को मिलवाने का काम करते हैं, लिंक एक तरीके से उनके बीच में क्रिएट करते हैं। तो वो मीटिंग थ्योरी के अकॉर्डिंग आपको दोनों याद रखना, मीनिंग प्रोस्पेक्टिंग सिर्फ ढूंढना, मीटिंग यानी कि टू वे ट्रैफिक, ठीक है।
अब नेक्स्ट जो है वो है मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट। ये इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे रिक्रूटमेंट में। रिक्रूटमेंट के मेथड्स अब इंटरनल मेथड्स हो सकते हैं और एक्सटर्नल मेथड्स हो सकते हैं। इंटरनल मेथड्स में यही प्रमोशन या ट्रांसफ़र के थ्रू हम कर सकते हैं। जॉब पोस्टिंग या जॉब बीडिंग, ये क्या होता है जॉब पोस्टिंग या जॉब, इसमें है ना एग्जिस्टिंग, देखिए इंटरनल सोर्स है तो इंटरनल सोर्स है तो इसमें क्या करते हैं एम्प्लॉय, जो अपने एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ हैं, एम्प्लॉयर क्या करते हैं, सॉरी, जो हमारे एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय है उन्हीं को जैसे नोटिस बोर्ड पे ये लिख दिया कि हमें रिक्वायरमेंट है एम्प्लॉयज़ की, अगर आप लोग मतलब मान लो कोई एक अच्छी पोजीशन के लिए रिक्वायरमेंट है तो उनको बोला जाएगा कि आप इस पोजीशन के लिए, अगर हम पहले इंटरनली देख रहे हैं कि कोई वेल क्वालिफाइड अगर एम्प्लॉय होगा तो वहीं से हम इसको फुलफिल कर लेंगे, अदरवाइज फिर बाहर जाएंगे। तो इसलिए अगर आप में आप इच्छुक हैं इस पोजीशन पे आने के लिए तो आप फिल ये पोजीशन के लिए आ सकते हैं। तो वो ऐसी जब पोस्ट जो पोस्टिंग की जाती है उसको जॉब पोस्टिंग बोलते हैं, मतलब ऐसे जब नोटिस बोर्ड पे लिखा जाता है या जॉब बीडिंग, तो यानी कि नोटिस बोर्ड पे उन सब की एप्लीकेशन ही मांग ली ना एक तरीके से, लेकिन मांगी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ की। तो ये याद रखना है, जॉब पोस्टिंग या जॉब बीडिंग को ये मत समझ लेना कि बाहर वालों से जॉब बीडिंग हमने इन्वाइट किया है, हमने इंटरनल एम्प्लॉयज़ से ही किया है, ठीक है। उसके अलावा एम्प्लॉय रेफरल्स के थ्रू, एम्प्लॉय रेफरल्स यानी कि हमारे ही एम्प्लॉय आपस में किसी को रेफरेंस के थ्रू बुलवा ले अपने फ्रेंड्स सर्कल में, किसी को भी फैमिली फ्रेंड में, तो वो एम्प्लॉय रेफरल्स हो गए, ये भी हमारा इंटरनल में ही आएगा। और जो ये एम्प्लॉय रेफरल होता है इसी में ही ये हमारा एक पॉइंट है यहाँ पे कि एम्प्लॉय एनलिस्टमेंट। अब देखो एम्प्लॉय एनलिस्टमेंट क्या होता है कि इसमें जैसे हम आजकल नहीं देखते कि वी आर लुकिंग फॉर, जो भी जैसे मान लो कोई किसी भी कंपनी में जॉब कर रहा है, आपने अपने फ्रेंड सर्कल में कहीं देखा होगा कि वो सारे आ, ऐसा कोई स्टोरी डालते हैं या ग्रुप्स में ऐसे भेजते हैं कि हमें इसकी रिक्वायरमेंट है। तो वो इसमें क्या होता है कि सारे ही जितने आपके एम्प्लॉई हैं सबको रिक्रूटर बना दो, यानी कि सारे रिक्रूटमेंट करके ला के देंगे आपके लिए, ठीक है। एक तरीके से रिक्रूटमेंट का काम सारे एम्प्लॉई कर रहे हैं जब, तो उसको हम एम्प्लॉई एनलिस्टमेंट बोलते हैं, ठीक है, जिसमें ये वी आर लुकिंग फॉर ऐसे ऐसे मैसेजेज सारे एम्प्लॉई अपने ग्रुप्स में शेयर करते हैं। ये तो एम्प्लॉई रेफरल तो क्या हो गया कि अपने रेफरेंस के किसी बंदे को लेके आए, लेकिन यहाँ पे उनको कुछ इंसेंटिव भी दिया जाएगा एम्प्लॉयज़ को कि आपको आप लेके आइए, इसका रिक्रूटमेंट आप करिए, मतलब आप, आपकी जिम्मेदारी होगी लेके आना एम्प्लॉय को, और उसके ऊपर आपको कुछ बुन, कुछ परसेंट मिल जाएगा। जैसे कि उसकी जब आप लेके आओगे एम्प्लॉय तो उसकी आपके कुछ परसेंटेज होगी, आपका कुछ कमीशन होगा एक तरीके से, तो उसको हम एम्प्लॉय एनलिस्टमेंट बोलते हैं, ठीक है, यानी कि सभी एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़ को रिक्रूटर बना देना। ये हमारे इंटरनल मेथड्स थे, ट्रांसफ़र, डिमोशन, प्रमोशन, ये आपको पता ही था। ये दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, जॉब बिडिंग और एक ये एम्प्लॉय रेफरल और एम्प्लॉय एनलिस्टमेंट। अब है हमारे डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड इसको हम एक्सटर्नल मेथड बोलेंगे एक तरीके से कि एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट और एक्सटर्नल के डायरेक्ट मेथड। इसमें क्या है कि कैंपस रिक्रूटमेंट हो गया। कैंपस रिक्रूटमेंट यानी कि किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के कैंपस में जाके वहाँ से रिक्रूटमेंट करना, ठीक है, आपको मीनिंग तो इसका पता ही है। उसके अलावा जो है हमारे हो सकते हैं एडवर्टीजमेंट के थ्रू, ये इनडायरेक्ट मेथड में आ जाएगा कि हम एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं फिर हमारे पास एप्लीकेशंस आ रही हैं, न्यूज़पेपर में ऐड दे रहे हैं, ठीक है। ये इनकी वो बता रखी है कि न्यूज़पेपर में देने के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कौन सा ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ये सारी चीज़ें। टेलीविज़न और रेडियो एड्स अब हम रिवीजन कर रहे हैं तो इतना डिटेल में नहीं कर सकते, लेकिन आपको जो भी इंपॉर्टेंट होगा वो हम मैं बता दूंगी आपके साथ के साथ। इसके अलावा है third party methods. Third party methods में क्या होगा कि हम प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट सर्च फर्म्स ले सकते हैं। ये सारे एक्सटर्नल के ही पार्ट हैं वैसे, जो ये डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और थर्ड पार्टी मेथड। इसमें हम एक्सटर्नल पार्टीज़ के थ्रू, यानी कि जैसे हम, मैंने आपको एग्जांपल बताया कि नौकरी डॉट कॉम या लिंक्डइन, ऐसे जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके थ्रू हम जो है एम्प्लॉय को सर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो वो प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट सर्च एजेंसी हो सकती है, गवर्नमेंट की जैसे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हो सकता है। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में भी जो अनएम्प्लॉयड होते हैं वो अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, और जिनको जब एम्प्लॉय चाहिए होते हैं किसी भी कंपनी को तो वो वहाँ से उन का डेटा होता है, सारे जो जॉब सीकर्स हैं उनका डेटा होता है, तो वहाँ से वो ले सकते हैं। गेट हायरिंग या कॉन्ट्रैक्टर्स, गेट हायरिंग यानी कि गेट के ऊपर जो लगा दिया, या फिर कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू हम ले सकते हैं कि एम्प्लॉयज़ कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू ले सकते हैं, या फिर अनसोलिसिटेड वो अप्लीकेंट्स ले सकते हैं, वॉक-इन्स जिसको हम बोलते हैं, ये वर्ड भी याद रखना, अनसोलिसिटेड अप्लीकेंट्स, यानी कि जो पहले उन जिनका कुछ डिसाइड नहीं होता, अनसोलिसिटेड एप्लीकेंट्स है, चलते फिरते आ गए, एप्लीकेशन दे दी, उनका इंटरव्यू ले लिया, वॉक इन इंटरव्यू जिसको हम बोलते हैं वो, ठीक है। इंटरनेट रिक्रूटमेंट कर सकते हैं, या फिर की वेबसाइट्स के थ्रू कि जैसे ये जो नौकरी डॉट कॉम था, ये सारे इंटरनेट के रिक्रूटमेंट के सोर्सेज ही हैं एक तरीके से। या फिर इसके अलावा अल्टरनेट रिक्रूटमेंट यही हो सकता है कि हम शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ले रहे हैं, वो सारी चीज़ें हमारे अल्टरनेट रिक्रूटमेंट में, जैसे टेम्पररी एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, एम्प्लॉय लीजिंग हो सकती है कि हमें चाहिए तो हम भाड़े पर ले लेते हैं। जैसे मान लो कि एक कोई कॉन्ट्रैक्टर है, उसके पास एम्प्लॉय होते हैं, वो उनको सैलरी देते हैं। अब उन एम्प्लॉयज़ को कोई फिर भाड़े पे कोई भी, जैसे लेबर्स के केस में ऐसा होता है कि भाड़े पे वो लेके चले जाते हैं कि हाँ हमें आज दस एम्प्लॉयज़ भेज दो, आज हमें पंद्रह भेज दो वर्कर्स, तो वो ऐसे भेज देते हैं, तो वो एम्प्लॉय लीजिंग बोलते हैं उसको हम, ठीक है। इसके अलावा आउटसोर्सिंग कर सकते हैं हम कि जो हमारा काम था वो रिक्रूटमेंट का ये सारा वो हम आउटसोर्स करवा देते हैं किसी और से ही, वो करते हैं, हमारा ये भी मेथड हो सकता है, ठीक है। अब देखो जो रिक्रूटमेंट है उसमें आजकल कुछ टर्म्स यूज होती हैं, जैसे कि एम्प्लॉयर ब्रांडिंग। अब ये एम्प्लॉयर ब्रांडिंग क्या है कि एम्प्लॉयर की भी एक अलग से ब्रांड है और एम्प्लॉय जो है वो मतलब अट्रैक्ट, क्योंकि देखो ये भी आजकल ये चीज़ है कि ह्यूमन रिसोर्स, अच्छा ह्यूमन रिसोर्स लेके आना, क्योंकि सारा का सारा बिजनेस का जो सक्सेस होती है वो ह्यूमन रिसोर्स पे ही डिपेंड होती है। तो इसलिए टैलेंटेड ह्यूमन रिसोर्स को अट्रैक्ट करने के लिए एम्प्लॉयर की ब्रांडिंग भी ज़रूरी है कि हाँ ये बहुत अच्छा एम्प्लॉयर है, यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स की मतलब जो एचआर जो है यहाँ का एचआर मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, तो एम्प्लॉयर की ब्रांडिंग का भी फ़र्क पड़ता है जब हम हमें टैलेंटेड जो वर्कफोर्स है उसको अट्रैक्ट करना हो तो, ठीक है। ई रिक्रूटमेंट भी आजकल चीज़ें चली हुई कि हमें सारा का सारा टेक्नोलॉजी बेस्ड है, तो जैसे वेबसाइट्स के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू हम रिक्रूटमेंट करते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट में बेसिकली ये सोर्स ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपके इंटरनल सोर्स से कर रहे हो या एक्सटर्नल से। इसके बाद हमारा आ जाता है कि सिलेक्शन क्या है। अब सिलेक्शन का मतलब कि रिक्रूटमेंट में क्या था कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा वेल क्वालिफाइड एम्प्लॉयज़ को अट्रैक्ट करना है। सिलेक्शन में क्या है कि picking individual who have relevant qualification to fill the job in an organisation, यानी कि उन उन इंडिविजुअल्स को पिक करना जो कि वेल क्वालिफाइड है आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करने के लिए, ठीक है। अब इसकी प्रोसेस इंपॉर्टेंट है आपकी सिलेक्शन की, कि सबसे पहले रिसेप्शन, यानी कि रिसेप्शन पे आप गए, वहाँ पे आपने पूछा कि हाँ मेरे पास ये ये क्वालिफिकेशन है, वो आपसे कुछ स्क्रीनिंग इंटरव्यू ले लेंगे कि हाँ आपके पास ये क्वालिफिकेशन है इस चीज़ के लिए, वो बोलेंगे हाँ है, कुछ बेसिक से क्वेश्चन पूछ लेना, ठीक है। फिर वो बोलेंगे ठीक है अगर है तो आप ये एप्लीकेशन फिल कर दो, फिर वो एप्लीकेशन फिल कर देता है, फिर उसको सिलेक्शन टेस्ट के लिए बुलाया जाता है जहाँ पे उसका डिटेल में सिलेक्शन टेस्ट होता है, फिर डिटेल में इंटरव्यू होता है। तो ये सिलेक्शन इंटरव्यू बाद में आता है, स्क्रीनिंग इंटरव्यू जब वो रिसेप्शन पे ही होता है तभी ले लिया जाता है, वो है। उसके बाद है मेडिकल, फिर सिलेक्शन इंटरव्यू के बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, फिर रेफरेंस चेक होती है और फिर हायरिंग का डिसीजन ले लिया जाता है, ठीक है। तो आपको ये स्टेप ही याद रखने हैं। अब देखो जो टेस्ट हैं उसके टाइप्स हैं कुछ, कि टेस्ट जैसे इंटेलिजेंस टेस्ट है, इंटेलिजेंस टेस्ट यानी कि हम ये देखते हैं कि कितना क्विकली लर्न कर पा रहा है वो, तो जहाँ पे उसकी लर्निंग एबिलिटी को देखा जाता है वो उसका इंटेलिजेंस टेस्ट होता है। एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि जहाँ पे हम एप्टीट्यूड की उसका स्किल सीखने की, जैसे ये, ये नहीं होता एप्टीट्यूड, उसकी मैथमेटिकल एबिलिटी को जो टेस्ट कर, जो होता है मैथमेटिकल एबिलिटी उसकी जांचने के लिए, उसकी क्लरिकल मैकेनिकल ये स्किल्स जो है इनको जांचने के लिए जो किया जाता है वो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, ठीक है। उसके अलावा उसकी पर्सनैलिटी को देखने के लिए उसके पर्सनैलिटी टेस्ट लिया जाता है, जिसमें पर्सनैलिटी टेस्ट लिया जाता है, method of measuring personality factor और रिलेशनशिप बिटवीन पर्सनैलिटी फैक्टर और एक्चुअल जॉब क्राइटेरिया, यानी कि इस तरीके की पर्सनैलिटी का बंदा है तो ये इस जॉब के लिए फिट है या नहीं है, ये देखने के लिए पर्सनैलिटी टेस्ट लिया जाता है। इसके इसके ये नाम याद रखना थोड़े सा पर्सनैलिटी टेस्ट, क्योंकि कई बार आप बहुत डिटेल में आ जाता है आपके नेट के पेपर में कि जैसे कि मल्टीपल पर्सनैलिटी इन्वेंट्री, ये किस, ये सॉरी यहाँ पे एक और नाम है, ये Minnesota multiple personality inventory M M P L, ये क्या है, तो ये आपका पर्सनैलिटी टेस्ट है एक तरीके से। या ये पूछ ले कि ऑप्शंस दिए हों कि इनमें से कौन सा पर्सनैलिटी टेस्ट है, तो ये नाम याद रखना थोड़ा सा। कैलिफोर्निया साइकोलॉजिकल इन्वेंट्री टेस्ट है, मैनिफेस्ट एनेक्सटी स्केल, ये सारे आपके इन ये पर्सनैलिटी टेस्ट को मेजर, पर्सनैलिटी को मेजर करने के टेस्ट हैं। बस आप थोड़ा सा नाम ध्यान रखना कि बाय चांस ऑप्शंस में आ जाए इतना डीप में भी तो आप बता सको। उसके अलावा प्रोजेक्टिव टेस्ट है। देखो प्रोजेक्टिव टेस्ट में क्या है कि किसी एक सिचुएशन में कैसे एक पर्सन डील कर रहे हैं वो उस उसका टेस्ट लेना। The test that expect candidate to interpret problem और situation based on their own motive, attitude और वैल्यूज।
कि वो कैसे खुद समझ पा रहा है किसी चीज़ को, कैसे सोल्यूशन ले दे के आ रहा है वो एक पर्टिकुलर सिचुएशन का, तो उसको हम, उसके लिए हम बोलते हैं प्रोजेक्टिव टेस्ट, ठीक है। क्या समझ रहा है और फिर अपने आप अपने एटीट्यूड अपने मोटिव्स के बेस पे कैसे उस प्रॉब्लम को का सोल्यूशन ढूंढ रहा है वो, तो वो प्रोजेक्टिव टेस्ट हो गया। इंटरेस्ट टेस्ट यानी कि उसका इंटरेस्ट क्या है, उसका स्पेसिफिक उसका किस एरिया में इंटरेस्ट है, तो उसको हम इंटरेस्ट टेस्ट बोलते हैं कि these test shows the areas of work in which people is more interested, तो वो उसका इंटरेस्ट टेस्ट हो गया। प्रेफरेंस टेस्ट कि जो एम्प्लॉय है उसकी क्या प्रेफरेंसेज हैं मेनली, जैसे कि employee preference with the job और organisational requirement, job diagnostic survey, इसके लिए प्रेफरेंस टेस्ट के लिए आप ये याद रखना, जॉब डायग्नोस्टिक जो सर्वे है वो किसके लिए है, वो प्रेफरेंस टेस्ट के लिए है। किसने डेवलप किया, हैकमैन और ओडहेम ने, is an example of preference test. This test shows that people differ in their preference for achievement, meaningfulness, discretion in their job, यानी कि उनकी प्रेफरेंस क्या है। जॉब डायग्नोस्टिक सर्वे के थ्रू हम ये देखते हैं कि उसकी प्रेफरेंस क्या है, कि कोई अचीवमेंट उसका, उसकी प्रेफरेंस है, किसी भी जॉब में कोई भी काम कर रहा है जब एम्प्लॉय, तब उसकी प्रेफरेंस क्या है, जल्दी से जल्दी जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव है वहाँ तक पहुँचना, या उस प्रोसेस को एंजॉय करने का उसका मेन ज़्यादा प्रेफरेंस किस चीज़ को दे रहा है एम्प्लॉय, तो उसके लिए दिया जाता है ये प्रेफरेंस टेस्ट। इसमें क्या किया जाता है, जॉब डायग्नोस्टिक सर्वे, आप ये याद रखना, जॉब डायग्नोस्टिक सर्वे किससे रिलेटेड है, प्रेफरेंस टेस्ट से। ऊपर हमने पर्सनैलिटी टेस्ट के भी कुछ नाम देखे थे, तो उसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि ये जॉब डायग्नोस्टिक सर्वे उसका ही होगा, तो ये job diagnostic survey preference test का एक पार्ट है, प्रेफरेंस टेस्ट के लिए ये किया जाता है। एक है अचीवमेंट टेस्ट। अचीवमेंट टेस्ट यानी कि इसमें हम ये देख रहे हैं कि वर्क जो एप्लीकेंट्स है वो करंटली उसके पास क्या अचीवमेंट्स हैं, कितने अच्छे से उसने अपना काम किया हुआ है, क्या एबिलिटी है उसके पास, ठीक है, तो वो अचीवमेंट टेस्ट हो जाएगा। Applicants what can do in a job currently live, whether the testee actually knows what he claims to know, यानी कि उसको एक्चुअल में भी पता है उन चीज़ों का जो वो बता रहा है। अचीवमेंट टेस्ट में हम ये चीज़ें देखते हैं उसकी, ठीक है। करंट सिचुएशन की देख रहे हैं, यानी कि अभी फिलहाल उसके अंदर क्या क्या है, वो अचीवमेंट टेस्ट है। सिमुलेशन टेस्ट, सिमुलेशन टेस्ट यानी कि डुप्लीकेट मैनी एक्टिविटीज और a problem an employee face like while work, यानी कि सिमुलेशन का मतलब सीधा सही होता है कि हम बिल्कुल वर्किंग जो उसका वर्क इन्वायरमेंट है उसको क्रिएट करके देते हैं उसको कि वो उसमें किस तरीके से डील करेगा, ठीक है। तो वो यानी कि एक आर्टिफिशियल हमने वर्क इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया पूरा वैसे ही जैसा कि वो एक्चुअल में करेगा। जो फैक्ट्री में मान लो कोई मशीन ऑपरेट करनी थी तो वैसे का वैसा हमने उस, उस रूम में करके दिया, इंटरव्यू रूम में या टेस्ट रूम में, और वहाँ पर उससे उसका ये सिमुलेशन टेस्ट लिया। उसके अलावा असेसमेंट सेंटर हो सकता है। असेसमेंट सेंटर यानी कि उसको एक असेसमेंट सेंटर्स बने हुए होते हैं, वहाँ पे भेजा जाएगा, वहाँ पे वो काम करेगा। यहाँ पे एक टीम में एक तरीके से भेजा जाता है लोगों को और फिर वो टीम में काम करते हैं, तो वहाँ पे फिर उनको एनालाइज किया जाता है कि हाँ ये कैसे काम कर रहे हैं, तो वो असेसमेंट सेंटर्स के बेस पे लिया जा सकता है।
ठीक है, ये कुछ टेस्ट के नाम थे। इसके अलावा examples of simulated exercise based on real life और टिपिकल असेसमेंट सेंटर्स हो सकते हैं। इन बास्केट ये है ना आपके उस उसका भी पार्ट है ये ऑर्गेनाइजेशनल जो डेवलपमेंट जब हम देखते हैं ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट या फिर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, जिसमें हम मैनेजर्स के डेवलपमेंट की बात करते हैं, जैसे डेवलपमेंट की टेक्निक्स, जैसे ट्रेनिंग की टेक्निक्स होती है वैसे डेवलपमेंट की टेक्निक होती है, वहाँ भी ये चीज़ जाती है कि इन बास्केट एनालिसिस और leader group discussion, business games, ये करके देख जो बिजनेस गेम्स उनसे करवा के देखते हैं, या लीडर ग्रुप डिस्कशंस जो होता है वो करते हैं, या फिर इन बास्केट यहाँ पे कि accumulation of reports, memos, letters and other material collected in the basket and simulated job he suppose to take over, यानी कि उनको वो सारी चीज़ें दी जाती हैं जो कि वो एक्चुअल में उसको करनी होती है, रिपोर्ट्स, मेमोज, लेटर्स, सारी सारे मटेरियल जो कि उसको एक्चुअल में जब वो जॉब करेगा तब उन सब डॉक्यूमेंट से डील करेगा, तो वो अब कैसे कर रहा है, तो वो वो सारी चीज़ें हम इन बास्केट टेस्ट में लेते हैं। ग्रुप डिस्कशंस करवाए जाते हैं, बिजनेस गेम्स करवाए जाते हैं, इन सब का तो आपको पता भी है कि ये सारे टेस्ट करवाए जाते हैं। या फिर इंडिविजुअल प्रेजेंटेशन ली जाएगी, स्ट्रक्चरल इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यूज़ के आपने देखा होगा कि अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है, एक स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है। स्ट्रक्चर्ड यानी कि जिसमें पहले से सारी चीज़ें डिसाइड होती है कि क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो, और लेकिन अनस्ट्रक्चर्ड में पहले से डिसाइड नहीं होता, वो बस फ्लो के साथ चलते जाते हैं, तो वो अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है, ठीक है। इसके अलावा ग्राफोलॉजी टेस्ट लिया जाता है। ग्राफोलॉजी टेस्ट में क्या होगा कि उसकी जो एक एम्प्लॉयर है उसकी हैंड राइट सॉरी एम्प्लॉय जो है उसकी हैंड राइटिंग का टेस्ट लिया जाता है, पर्सन की हैंड राइटिंग के बेस पे उसकी पर्सनैलिटी को मेजर करना, वो ग्राफोलॉजी टेस्ट होता है। और पॉलीग्राफी टेस्ट क्या होता है कि जिसमें हम एम्प्लॉय के जो उसके आर्म्स सेंसर और उसकी जैसे वो नहीं बोलते कि ब्लड प्रेशर उसका कैसा है, जैसे बहुत सेंसिटिव एरिया जहाँ पे होते हैं कि एम्प्लॉय झूठ तो नहीं बोल रहा, इन सब चीज़ों को देखने के लिए वो लाई डिटेक्टर टेस्ट भी बोलते हैं इसी को हम, पॉलीग्राफ टेस्ट, यानी कि जब भी कोई एम्प्लॉय से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तब उसके उसके बॉडी मूवमेंट कैसे हो रही हैं, body movement in the sense उसके बॉडी के अंदर क्या क्या चीज़ें हो रही है, जैसे ब्लड प्रेशर फिर उसमें हम मेज़र करते हैं क्योंकि वो झूठ बोल रहा है तो, तो उसका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, ऐसे कुछ हो सकता है, तो वो सब चीज़ें जब मेज़र की जाती है तो उसको हम पॉलीग्राफी टेस्ट बोलते हैं। और ग्राफोलॉजी यानी कि जिसमें हम हैंड राइटिंग का टेस्ट लेते हैं कि हैंड राइटिंग से उसकी पर्सनैलिटी को मेजर करने का। इंटीग्रिटी टेस्ट हो सकता है, इंटीग्रिटी में यानी कि एम्प्लॉय की होनेस्टी को मेजर करने के लिए जो टेस्ट लिया जाता है तो वो इंटीग्रिटी टेस्ट हो गया। इसके अलावा ये हमारे टेस्ट हो गए सारे। अब है हमारा सिलेक्शन इंटरव्यू, क्योंकि हमने देखा कि पहले हम टेस्ट सिलेक्शन टेस्ट लेते हैं, सिलेक्शन टेस्ट के बहुत सारे टाइप्स थे, अब है सिलेक्शन इंटरव्यू लेके देखते हैं कि इसमें ओरल एग्जामिनेशन होता है, ये interview is oral examination of candidates, ठीक है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी जाती है उससे, ये वही कि स्ट्रक्चर्ड हो सकता है या फिर अनस्ट्रक्चर्ड हो सकता है। इसको हम ये भी बोल सकते हैं कि स्ट्रक्चर को हम डायरेक्टिव बोल सकते हैं कि इसकी एक डायरेक्शन हमें पता होती है किसी डायरेक्शन में जाएगा। और नॉन डायरेक्टिव यानी कि अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है जिसका पहले से कुछ भी डिसाइड नहीं होता, वो अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू हो जाएगा हमारा। इसके अलावा सिचुएशनल इंटरव्यू हो सकता है। सिचुएशनल इंटरव्यू में क्या होगा कि structured interview is also known as situational interview. In this approach Applicants is conferred with hypothetical incident, यानी कि उसको हाइपोथेटिकल इंसिडेंट बता, बताया जाता है और फिर उससे पूछा जाता है कि अगर ऐसा होगा तो आप क्या करेंगे, तो ऐसी ऐसी सिचुएशन में आप कैसे डिसीजन लेंगे, क्या करेंगे, तो ऐसा जो होता है उसको सिचुएशनल इंटरव्यू बोलते हैं। और बिहेवियरल इंटरव्यू में क्या होता है कि एक्चुअल में कभी एम्प्लॉय ने कोई बिहेवियर किया हो तो उस चीज़ के ऊपर होता है। तो यानी कि सिचुएशनल इंटरव्यू में हाइपोथेटिकल इंसिडेंट के लिए पूछा जाता है कि वो ऐसी सिचुएशन में क्या करेगा, और बिहेवियरल में जब एम्प्लॉय ने एक्चुअल में कोई काम किया था, वर्क मतलब एक्चुअल में उसके प्रीवियस टास्क के लिए हो सकता है, तो एक्चुअल बिहेवियर को एक तरीके से मापने के लिए होता है ये बिहेवियरल इंटरव्यू, ठीक है। एप्लीकेशन इसको पढ़ भी लेते हैं एक बार। Behavioural interview focus on actual work incidents, ठीक है, ये तो है ही। इन द एप्लीकेंट्स पास्ट, यानी कि पास्ट में कोई हुआ था और उस टाइम पे एम्प्लॉय ने कैसे बिहेव किया था उस चीज़ का पूछा जाता है, ठीक है, वही एम्प्लॉय बिहेवियर इंटरव्यू। और सिचुएशनल इंटरव्यू यानी कि फ्यूचर में मान लो ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप कैसे डील करोगे, वो सिचुएशनल इंटरव्यू हो गया। स्ट्रेस इंटरव्यू यानी कि कितना स्ट्रेस जो है वो ले सकता है एम्प्लॉय, तो उस चीज़ ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो जिससे उसके स्ट्रेस लेने की पावर को देखा जा सके कि वो कितना स्ट्रेस जो है वो आसानी से डील कर पा रहा है। तो अग्रेसिव, एम्ब्रेसिंग, रूड और इंसल्टिंग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इसमें, ताकि वो ये देखा जा सके कि कितना स्ट्रेस जो है बियर कर पा रहा है। उसके अलावा पैनल इंटरव्यू, पैनल इंटरव्यू यानी कि सिर्फ एक बंदा नहीं लेता, पूरा एक पैनल बैठता है, वो क्वेश्चन पूछता है। इंटरव्यूइंग मिस्टेक्स सब हो सकते हैं, कुछ हमारी इंटरव्यूइंग मिस्टेक्स आपने नाम सुना होगा, जैसे halo mistake, horn miss, halo effect, horn effect, ऐसे कुछ इफेक्ट सुने होंगे। इसमें अलग से पॉइंट आपको दे नहीं रखे, वैसे ही मैं बता देती हूँ आपको। जैसे एक हेलो इफेक्ट होता है, H A L O, halo effect. इसका क्या मतलब है कि कोई भी एक पॉजिटिव इंफॉर्मेशन थी और उस एक पॉजिटिव के बेस पे ही हमने डिसाइड कर लिया कि हाँ ये इस टाइप का बंदा होगा, तो वो क्या हो गया, हेलो इफेक्ट। और अगर वही एक सिचुएशन, देखो एक ही सिचुएशन के बेस पे किया, अगर वो गलत थी कोई, मान लो उसकी कोई एक बुरी चीज़ लगी हमें उसमें देख के और उसके बेस पे ही हमने हमारा पूरा ही इंटरव्यू का डिसीजन ले लिया, तो उसको हम बोलते हैं हॉर्न इफेक्ट, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, हॉर्न इफेक्ट। ये हो सकती है। स्नैप जजमेंट हो सकता है। स्नैप जजमेंट क्या है कि उसकी फ्यू मोमेंट, स्नैप जजमेंट यानी कि बिल्कुल थोड़ी देर में ही हमने पता लगा लिया कि हाँ ये इस टाइप का होगा, तो वो स्नैप जजमेंट होगी, यानी कि फ्यू मिनट्स के बेस पे हमने पता लगा लिया। वो हेलो और हॉर्न क्या था कि एक ही स्पेसिफिक उसकी क्वालिटी के बेस पे हमने डिसाइड कर लिया, ठीक है। और स्नैप जजमेंट यानी कि कुछ एक फ्यू मोमेंट जो इंटरव्यू की थी उसी के बेस पे हमने डिसाइड कर लिया। लीनियंसी हो सकता है इसमें एक एरर, यानी कि लीनियंसी यानी कि बहुत ज़्यादा नंबर देने की आदत है किसी की, तो वो लीनियंसी एरर हो सकता है, यानी कि एवरेज स्टूडेंट है चाहे कैसा भी हो, मतलब जैसे टीचर भी के ये एरर हो सकता है कि लीनियंसी एरर कि वो सबको ही ज़्यादा नंबर देते हैं, ऐसा कुछ हो सकता है कि जैसे मान लो चाहे आप पेपर कैसा भी करके आए हो, चाहे आप टेस्ट में कितने कैसा भी लिखा हो, लेकिन उन सब कोई टीचर होता है जिसकी आदत होती है कि पूरे के पूरे नंबर देने हैं या बहुत कम नंबर काटने हैं, तो वो लीनियंसी एरर होता है, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए, ये सारी इंटरव्यू मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। कल्चरल नॉइस हो सकती है जिसमें कि ये देखते कि ये इस कल्चर का बंदा है तो यानी कि इस टाइप का होगा, इसको स्टीरियोटाइप एरर भी बोल सकते हैं, स्टीरियोटाइपिंग, यानी कि वो ये देखते हैं कि ये इस सोसाइटी यहाँ से आया है, ये इस एरिया का बंदा है, या इस कल्चर से बिलोंग करता है, इस कास्ट से बिलोंग करता है, तो ये इस टाइप का ही होगा। तो वो हो सकती है इंटरव्यू में मिस्टेक एक तरीके की। स्टीरियोटाइपिंग भी इसको बोलते हैं हम, ये लिख रखा। हेलो इफेक्ट भी है कि एक पॉजिटिव ट्रेट्स के बेस पे, एक सिंगल इंपॉर्टेंट ट्रेट के बेस पे ही हमने डिसाइड कर लिया, ठीक है। कैंडिडेट ऑर्डर एरर हो सकता है। कैंडिडेट ऑर्डर एरर यानी कि कैंडिडेट पहले आया, उसने वो पहले कोई भी इंटरव्यू देने गया ए पर्सन, उसके बेस पे बी पर्सन को जज करना फिर कि हाँ पहले वाला, अगर मान लो पहले वाले ने बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए तो एक्सपेक्टेशन हो जाती है कि नेक्स्ट जो आएगा वो भी ऐसे ही सारे दिए, तो उससे क्या होगा कि कैंडिडेट का जो ऑर्डर था उस ऑर्डर के बेस पे एरर आ गया। यहाँ पे बिल्कुल फ्रीली वहाँ पे ऑब्जेक्टिव इंटरव्यू नहीं लिया जा रहा है, वहाँ पे कैंडिडेट एरर, ऑर्डर एरर है वहाँ पे, ठीक है। या फिर ये हो गया कि मान लो कोई पहले गया और उसने बिल्कुल भी जवाब नहीं दिया, तो नेक्स्ट गया उसने थोड़ा सा भी दे दिया, तो ये सोच लिया कि पहले वाले को तो बिल्कुल नहीं आता था, इसको कुछ तो आता है, तो इस बेस पे भी नहीं करना है हमें। बिल्कुल हर एक इंडिविजुअल को उसी के जैसे कोई भी इंडिविजुअल है और उस सबको मतलब कोई भी बायसनेस नहीं होनी चाहिए इंटरव्यू में किसी भी तरीके की, ना हेलो इफेक्ट होना चाहिए, ना हॉर्न इफेक्ट होना चाहिए, ना कैंडिडेट ऑर्डर एरर होना चाहिए, ना स्टीरियोटाइप रखना है हमें, ना cultural noise judgement, snap judgement, ऐसा कुछ नहीं लेना है। बिल्कुल अच्छे से इंटरव्यू लेना होता है एक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को, ठीक है। ये मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। अब इंटरव्यू की प्रोसेस की सबसे पहले प्रिपेयर करेंगे, फिर रिसेप्शन, फिर इंफॉर्मेशन एक्सचेंज। अब देखो मान लो इंटरव्यू की प्रोसेस आ जाए तो इससे सिलेक्शन की प्रोसेस में कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि सिलेक्शन की प्रोसेस में सबसे पहले हमारा रिसेप्शन आता है कि पहले कोई बंदा रिसेप्शन पे जाएगा, फिर उससे स्क्रीनिंग इंटरव्यू लिया जाएगा, उससे एप्लीकेशन फिल करवाई जाएगी। लेकिन ये इंटरव्यू है, इंटरव्यू में सबसे पहले प्रिपरेशन की जाएगी इंटरव्यू की, उसके बाद रिसेप्शन होगा, यानी कि आएगा वो बंदा फिर, और फिर इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज होगा आपस में, और फिर टर्मिनेट कर दिया जाएगा इंटरव्यू को, इनके ख़त्म कर दिया जाएगा, और उसके बाद इवेलुएशन किया जाएगा कि हाँ इस बंदे ने इन इन चीज़ों का ऐसे ऐसे जवाब दिए थे, इसके उनको इतने इतने मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये इंटरव्यू की प्रोसेस थी हमारी। इसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। हमने ये हम सिलेक्शन की प्रोसेस ही देख रहे थे कि टेस्ट हुआ, इंटर फिर सिलेक्शन टेस्ट हुआ, फिर सिलेक्शन इंटरव्यू हुआ, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ, फिर रेफरेंस चेक हुई कि ये बंदा कहाँ से आया है, वहाँ के लोगों से उसकी पूछ ना कि कैसा बंदा है, तो ये सारी चीज़ें रेफरेंस चेक होती है कि रेफरेंस चेक हुई कि उसका गुड करेक्टर है, ये सारी चीज़ें हैं या नहीं है, और फिर उसके बेस पे जो है वो फाइनल हमारा डिसीजन ले लिया जाता है कि रिक्रूटमेंट का, उसको रिक्रूट कर लिया जाता है, ठीक है। अब हमारी आ गई ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। अब देखो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में क्या होता है कि अब एम्प्लॉय है, हमने रिक्रूट कर लिया, सिलेक्शन कर लिया, उसके बीच में कुछ चीज़ें और आती हैं जो आपकी शायद आगे के पेजेस में हो भी जाए कवर, कि इंडक्शन होता है, यानी कि एम्प्लॉयर का जब सेलेक्ट एम्प्लॉय का जब सिलेक्शन हो जाता है तब हम उसको ऑर्गेनाइजेशन के कल्चर से इंट्रोड्यूस करवाते हैं, तो वो हमारा इंडक्शन का आता है, यानी कि उसको वर्क इन्वायरमेंट से, उसको सारे एम्प्लॉयज से इंट्रोड्यूस करवाना कि ये ये है, तो उस सब चीज़ों के बारे में बताना, तो वो हमारा इंडक्शन होता है। तीन चीज़ें होती है, मैं अभी आपको बता देती हूँ, आगे आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो वो ठीक है। देखो एक होता है इंडक्शन, इंडक्शन का मतलब है कि हमने एम्प्लॉय को हमारे कल्चर के बारे में, नया एम्प्लॉय आया उसको सारी चीज़ों के बारे में बताया, ठीक है, कि ये ये आपके सीनियर हैं, ये आपके जूनियर हैं, आपको इस तरीके से काम करना है, ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यूज़ हैं, ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर है, इसी तरीके से काम करना है, आपको किसको रिपोर्ट करना है, ये सारी बातें हम उसको बता देते हैं, ठीक है। वो हो गया इंडक्शन। एक हमारा होता है सोशलाइजेशन, ठीक है। सोशलाइजेशन, सोशलाइजेशन भी बिल्कुल सेम इंडक्शन के जैसे ही है, लेकिन थोड़ा सा ब्रॉड है इसका कंसेप्ट कि ये हमारा जैसे अब इंडक्शन तो सिर्फ नए जब कोई आता है एम्प्लॉय उसके लिए होता है, लेकिन सोशलाइजेशन नए के लिए भी हो सकता है और जो हमारे पुराने थे जिनका मान लो किसी नए डिपार्टमेंट में गए हैं बस वो, तो उनके लिए भी हो सकता है। तो सोशलाइजेशन भी वही है कि एम्प्लॉय को कल्चर से इंट्रोड्यूस करवाना और फिर उसको वहाँ पे वो अच्छे से फिट हो जाए, वो वो सारी चीज़ें करवाना, तो वो सोशलाइजेशन ही होता है। तो सोशलाइजेशन में भी यही होता है कि वो आया है एम्प्लॉय, उसका प्री अराइवल स्टेज होती है, फिर एनकाउंटर होता है, इसकी तीन स्टेजेज होती है, ये भी आप नोट कर लेना, इसमें नहीं होगा शायद इस पीडीएफ में जो हम कर रहे हैं। एक होती है उसकी सबसे पहली जो स्टेज होती है वो होती है प्री अराइवल। प्री अराइवल यानी कि वो आया नहीं था उससे पहले की जो स्टेज थी, प्री अराइवल स्टेज होती है, ठीक है। प्री अराइवल उसके बाद होती है एनकाउंटर। लिख देती हूँ एक मिनट। सबसे पहला हमारा हो गया प्री अराइवल, मेरी राइटिंग ऐसी ही है थोड़ी, प्री अराइवल। दूसरा है हमारा प्री अराइवल के बाद हो गया हमारा एनकाउंटर। एनकाउंटर यानी कि वो यहाँ पे आके फिर वो जो भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन के कल्चर था उन सबसे डील करता है, एक तरीके से इंटरेक्ट करता है। फिर उसके बाद आती है मेटामॉर्फिज्म, ऐसा कुछ नाम होता है, meta M O R P A S I S, metamorphosis ऐसा। तो ये तीन स्टेजेस होती है सोशलाइजेशन की, यानी कि सबसे पहले उसके आने से पहले की, ठीक है, वो क्या सोच रहा होता है कि इस तरीके के एम्प्लॉय मिलेंगे मुझे, इस ऐसा इन्वायरमेंट मिलेगा, फिर उसका एक्चुअल में उस इन्वायरमेंट से इंटरेक्शन होता है, और फिर जब वो बिल्कुल उस इन्वायरमेंट में अपने आप को ढाल लेता है, ऑर्गेनाइजेशन की जो वैल्यूज़ थी, कल्चर थी, उसको अडॉप्ट कर लेता है, तो उसको उस स्टेज को हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। तो ये तीन स्टेजेस होती है आपकी सोशलाइजेशन की। तो हमने देखा इंडक्शन, इंडक्शन में सिर्फ नए एम्प्लॉय को इंट्रोड्यूस करवाया, वो वाली चीज़ आ गई। सोशलाइजेशन में नए और पुराने दोनों इंक्लूड हो जाते हैं, तो ये सोशलाइजेशन हो गया। और एक है हमारा ओरिएंटेशन, इससे ही रिलेटेड सा नाम है ओरिएंटेशन। अब देखो ओरिएंटेशन में है ना बिल्कुल मोटा मोटा बताया जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन का क्या कल्चर है, क्या है, और बस उनको इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। इंडक्शन और सोशलाइजेशन थोड़ा डिटेल में होता है, ठीक है। ओरिएंटेशन में सिर्फ मोटा मोटा बताया जाता है, तो ओरिएंटेशन होता है। इन सब चीज़ों को याद रखना है, यानी कि सिलेक्शन के बाद ये तीनों काम होंगे, पहले इन तीनों में से एक हो सकता है या तीनों हो सकते हैं। और फिर होगा अब वो एम्प्लॉय सेट हो गया, आ गया भाई, उसने सारा कल्चर वगैरह अडोप्ट कर लिया, काम करने लग गया। अब उसको ट्रेनिंग दी जाती है टाइम टू टाइम, ट्रेनिंग या फिर डेवलपमेंट। अब देखो ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में क्या फ़र्क है। ट्रेनिंग का मतलब है कि उसको एक स्पेसिफिक उसका काम जो था उसी के लिए उसको स्किल्स सिखाई गई, तो वो हो गया उसकी स्पेसिफिक स्किल्स जो कि उसको काम करना है उसी से रिलेटेड है, तो वो ट्रेनिंग हो गई। और जब सिर्फ उस स्पेसिफिक चीज़ से रिलेटेड ही नहीं सिखा रहे हैं, उसको ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए चीज़ें सिखा रहे हैं कि ताकि उसको आगे भी फ्यूचर में काम आ जाए वो सारे काम चीज़ें, तो वो होती है हमारा डेवलपमेंट। ठीक है, तो डेवलपमेंट थोड़ा ब्रॉड कंसेप्ट है और ट्रेनिंग में सिर्फ एक पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड हम ट्रेनिंग दे रहे हैं उसको। ठीक है, वो हमारी ट्रेनिंग होती है। अब जो ट्रेनिंग है उसकी सिस्टमेटिक अप्रोच क्या है कि सबसे पहले हम असेसमेंट करते हैं, ठीक है, उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन और उसके बाद इवेल्युएशन। असेसमेंट में यानी कि हम ये डिसाइड करते हैं कि ट्रेनिंग की नीड क्या है और ट्रेनिंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, ये डिसाइड कर लिया। इम्प्लीमेंटेशन में हमने ट्रेनिंग के मेथड्स क्या होंगे और ट्रेनिंग कंडक्ट करते हैं। और इवेल्युएशन में हम ये देखते हैं कि जो हमने ट्रेनिंग दी है अब एम्प्लॉयज़ को, अब उसका आउटकम क्या आ रहा है, ठीक है, उसका प्रोडक्टिविटी पे इफेक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा। तो सबसे पहले उसकी नीड और ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लिए, फिर ट्रेनिंग के मेथड्स डिसाइड कर लिए और ट्रेनिंग दे दी और उसके बाद इवेल्युएशन किया। ठीक है, अब ट्रेनिंग के मेथड्स देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ऑन द जॉब ट्रेनिंग कौन से हैं और ऑफ द जॉब ट्रेनिंग कौन से हैं। देखो ऑन द जॉब ट्रेनिंग में सबसे पहले है ये जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग, जिसमें जॉब इंस्ट्रक्शन दी जाती है, जैसे कि वर्ल्ड वार टू के टाइम पे आया था ये कि काम से रिलेटेड कि एक एक इंस्ट्रक्शन देना कि इस तरीके से आपको काम करना है, ओवरव्यू देना, फिर उसको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाना कि इस तरीके से काम करना है और फिर कैसे हैंडल करोगे आप जॉब को इंडिपेंडेंटली वो करके दिखाओ और फॉलो अप। ये स्टेप्स होते हैं हमारे जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग में। बस आपको ये पता होना चाहिए जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग में क्या होगा कि उसको ओवरव्यू दिया जाएगा, करके दिखाया जाएगा, फिर उसको उससे खुद से भी करवाया जाएगा। ठीक है, एक एक चीज़ की इंस्ट्रक्शन दी, फिर उसको करवा के दिखाया गया। और ये होता क्या है ऑन द जॉब, यानी कि जॉब में रहते हुए करते हैं हम। ठीक है, तो ऑन द जॉब का मेथड है job training, sorry job instruction training हो गया पहला तो। दूसरा है हमारा कोचिंग। देखो कोचिंग भी हमारा ऑन द जॉब का मेथड है, इसको कंफ्यूज मत हो जाना कि कोचिंग है तो क्लासरूम में बैठ के दे रहे होंगे, ऑफ द जॉब होगा। ऑफ द जॉब नहीं होता ये ऑन द जॉब ही होता है। इसमें क्या है कि डेली ट्रेनिंग और फीडबैक साथ के साथ दी जाती है। ठीक है, एम्प्लॉय अपने इमीडिएट सुपरवाइजर से कोचिंग ले रहा होता है एक तरीके से कि वो डेली काम करता है, उसको एम्प्लॉयर बताता है उसका या सुपरवाइजर उसको बताता है कि हाँ ऐसे ऐसे काम करो, वो ऐसे ऐसे काम करता जाता है, तो वो कोचिंग होती है। ठीक है, तो कोचिंग दी जाती है, यानी कि continuous process of learning by doing इसको हम बोलते हैं। अगर ऐसे लाइन लिखा जाए कि continuous process of learning by doing क्या है, तो वो कोचिंग ही है हमारी। ठीक है, यानी कि लर्निंग बाय डूइंग से सीख रहे हैं तो ऑन द जॉब भी होगी। मेंटरिंग हो सकता है, मेंटरिंग में भी कि एक एम्प्लॉयर, जो एम्प्लॉयर है या फिर वो सुपरवाइजर है आपका, वो आपके मेंटर के जैसे आपको हर चीज़ के बारे में सलाह देता है, आप कुछ भी आपका डाउट होता है आप उससे पूछ सकते हो। ठीक है, हर चीज़ में आपकी स्टेप बाय स्टेप हेल्प करता है। ठीक है, तो वो मेंटरिंग होगी, मेंटरिंग भी ऑन द जॉब होगी आपकी।
उसके बाद है हमारा, एक सेकेंड, ये मेंटरिंग ही था। इसके बाद है जॉब रोटेशन। जॉब रोटेशन यानी कि एक जॉब से दूसरी जॉब पे भेजा, उसका काम भी सीख लिया, फिर दूसरी का भी सीख लिया, ये हमारी जॉब रोटेशन हो गई। इसके अलावा हमारी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग हो सकती है। अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग में यानी कि एक जो, जो लोअर लेवल जॉब्स के लिए होती है कि एक कोच होता है या ट्रेनर होता है, उसके अंडर में कोई एक अप्रेंटिस काम करता है और वो काम करते हुए सीखता है और उसको कुछ स्टाइफंड भी मिलता है। इंटर्नशिप भी हो सकती है ये, ठीक है। अप्रेंटिसशिप और इंटर्नशिप जिसको हम बोलते हैं वो हमारी ऑन the job होती है, यानी कि काम में करते हुए, काम करते करते ही हम सीखते हैं। कमिट कमेटी असाइनमेंट्स हो सकते हैं, यानी कि आपको अस, कुछ असाइनमेंट्स दे दिए जाते हैं एक्चुअल ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉब्लम्स के, और फिर उन असाइनमेंट्स पे आपको काम करना होता है, फिर चेक करवाया जाता है, आपका सुपरवाइजर उसको चेक करता है कि हाँ आपने कैसे अच्छे से काम किया या उसमें नहीं किया, तो वो कमेटी असाइनमेंट्स के थ्रू भी सीखते हैं, ठीक है। और ये आपको काम करते हुए उसी में होते हैं, ऑन the job का ही आपका पार्ट है। अब हमारे आगे off the job, on the job के एक बार नाम नाम फिर से देख लेते हैं। ऑन the job में क्या था कि सबसे पहले था जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग, ठीक है, उसके बाद आया हमारा कोचिंग, उसके बाद हमारा आया है जॉब रोटेशन, ठीक है, उसके बाद है हमारा अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग या इंटर्नशिप और कमेटी असाइनमेंट। ये हमारे ऑन the job थे। अब ऑफ the job क्या कौन कौन से है? ऑफ the job में है हमारे वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग। वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग यानी कि जिसमें जो हमारे क्लरिकल और सेमी स्किल्ड जॉब एम्प्लॉयज होते हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए दी जाती है। In this method actual work condition are simulated, जिसको हम वही बोलते हैं ना सिमुलेशन भी इसी को बोलते हैं कि वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग में हम बिल्कुल वैसा इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं और फिर उसमें वो काम करते हैं। जैसे कि कोई मान लो मशीन थी, कोई भी इक्विपमेंट था, वो उसको कैसे चलाना है, तो वो उसके लिए जो उस वैसा ही इंस्ट्रूमेंट आपको आपके क्लासरूम में ला के दे दिया जाएगा और आपको कर कि आपको ये रन करके दिखाओ, तो वो वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग हो गया। रोल प्लेइंग यानी कि इसमें क्या होगा, ये तो था कि वो लोअर लेवल जॉब के लिए या कोई भी मान लो वो मशीन थी, टूल था, उसको चलाने के लिए। रोल प्लेइंग में मैनेजर्स के लिए कि आप ऐसी सिचुएशन में आप कैसे डील करोगे, तो वो उसका एक्शन डूइंग प्रैक्टिस करवाना कि ऐसी इमेजिनरी सिचुएशन है उसमें आप कैसे डील कर रहे हो, वो रोल प्लेइंग हो गया। लेक्चर मेथड कि जिसमें लेक्चर दिए दे रहा है क्लासरूम में कोई एक टीचर, उससे समझना, ठीक है। कॉन्फ्रेंस या डिस्कशन हो सकता है कि कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करने अपने एम्प्लॉय को भेज दिया तो वो out out of the job हो गया ना, एक बार तो ऑफ हो गया वो जॉब से, उस जॉब में रहते हुए तो नहीं कर रहा है ना, तो वो कॉन्फ्रेंस या डिस्कशंस करने के लिए भेज दिया तो वो उसमें हो गया। प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन, अब देखो ये याद रखना कि जो जॉब इंस्ट्रक्शन था, जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग थी जीआईटी जो स्टार्टिंग में आया था, वो हमारे ऑन the job था, और जो ये प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन है ये हमारा ऑफ the job का पार्ट है। इसमें क्या है कि become popular in recent year, the subject matter to be learn is presented in a series of careful planned सीक्वेंशियल यूनिट्स, यानी कि जो भी आपको सिखाया जाएगा ना उसको बिल्कुल पार्ट्स में और बिल्कुल सीक्वेंस में आपको यूनिट्स में सिखाया जा रहा है, ठीक है। वो प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन, यानी कि पहले से प्रोग्राम बना रखा है कि इस तरीके से इंस्ट्रक्शंस दी जाएंगी, इस तरीके से आपको कोई भी ट्रेनिंग दी जाएगी, वो प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन होती है, ठीक है। कि सबसे पहले जैसे सिंपल दी, फिर कॉम्प्लेक्स जाते गए, ठीक है। उसके बाद है हमारा वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन और ई लर्निंग, इनके थ्रू भी आपको दी जा सकती है कि ई लर्निंग के थ्रू आपको कोई भी वीडियो को, क्लासेस दे दी कोई भी, उनसे आप सीख लो, तो वो आपकी ई लर्निंग और ये भी आपकी ऑफ द जॉब हो जाएंगी, ठीक है। तो ऑन द जॉब और ऑफ द जॉब ट्रेनिंग के मेथड देख लियो, ऑफ द जॉब के दोबारा से देख लो, vestibule training, role playing, lecture method, discussion और कॉन्फ्रेंस और प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन या फिर ई लर्निंग या फिर वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये थी हमारी ट्रेनिंग। अब हम देख लेते हैं हमारा सक्सेशन प्लानिंग, ठीक है। अब मीनिंग तो हमने देखा था ये पहले ही इसका कि सक्सेशन प्लानिंग यानी कि कोई भी एक टॉप लेवल के कोई जॉब होती है उसमें अगर हमें ये देखना है कि मान लो इस बंदा, ये बंदा छोड़ के चला गया या रिटायर हो गया तो इसकी जगह पे कौन आएगा, तो उस आने वाले बंदे को पहले से तैयार करके रखना, क्योंकि इंपॉर्टेंट जॉब है, हम खाली छोड़ नहीं सकते कोई, और नए बंदे को रिक्रूट करने से बेहतर है कि हम हमारे इंटरनल एम्प्लॉय को ही इतना अच्छे से तैयार कर ले कि उसको रिप्लेस कर सके वो, तो उसको हम बोलते हैं सक्सेशन प्लानिंग, ठीक है। तो ये वही हो गया कि हायरिंग विद इन है ये एक तरीके का, और ये हमारे एम्प्लॉय उनके लिए होता है टॉप लेवल मैनेजर्स के लिए। इसके अलावा रिप्लेसमेंट चार्ट क्या होता है ये भी देखो, succession plan in a succession plan is a plan for identifying who is currently in post and who is available or qualified to take over this post। यानी कि हम रिप्लेसमेंट चार्ट बन, बना देते हैं सक्सेशन प्लानिंग में ही कि कौन किसको रिप्लेस करेगा, अब कौन है और इसको रिप्लेस कौन करेगा, फिर आगे उसको, उस चार्ट को हम रिप्लेसमेंट चार्ट बोलते हैं, ठीक है। कि हु विल रिप्लेस हुम, उसका चार्ट बना देना, विजुअल प्रेजेंटेशन उसकी। करियर प्लानिंग और सक्सेशन प्लानिंग में डिफरेंस, करियर प्लानिंग और सक्सेशन प्लानिंग में यही है कि देखो सक्सेशन प्लानिंग तो हमने सिर्फ एक पर्टिकुलर पोजीशन के लिए हम तैयार कर रहे हैं उस बंदे को, लेकिन करियर प्लानिंग में क्या है कि जो भी हमारे एम्प्लॉय हैं उनके करियर को भी ध्यान रख रहे हैं कि उनको, उनकी करियर की क्या प्लानिंग है। वो पहले ये देखेंगे कि वो अपने करियर के बारे में क्या सोच रहे हैं, उनकी क्या प्लानिंग है आगे जाने की, कितना आगे वो अपने करियर में जाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, और फिर उसी के अकॉर्डिंग उनको जॉब टास्क देते रहना, उन, उसी के अकॉर्डिंग उनकी, उनको ट्रेनिंग और डेवलपमेंट जो टेक्निक्स हैं वो उनको देना, वो हम फिर उसको हम बोलते हैं करियर प्लानिंग, ठीक है। लेकिन सक्सेशन प्लानिंग में सिर्फ एक पर्टिकुलर जॉब के लिए, इनकी एक पर्टिकुलर पोजीशन थी उसके लिए तैयार कर रहे हैं हम उन बंदों को। अब जो है वो है हमारा नेक्स्ट परफॉर्मेंस अप्रेजल। देखो परफॉर्मेंस अप्रेजल का मतलब है कि हमने एम्प्लॉयज़ को जो भी दिया था टास्क, जो भी स्टैंडर्ड्स थे उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अपना काम किया या नहीं किया, उनकी परफॉर्मेंस को मेजर कर रहे हैं। अब हम इवेलुएट कर रहे हैं एक तरीके से, उसको हम परफॉर्मेंस अप्रेजल बोलते हैं। यानी कि evaluating the behaviour of employee, उसका बिहेवियर भी इवेलुएट करना है, उसकी जॉब परफॉर्मेंस भी इवेलुएट करनी है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों एस्पेक्ट्स में, ठीक है, उसको हम बोलते हैं परफॉर्मेंस अप्रेजल।
अब देखो परफॉर्मेंस अप्रेजल के लिए हमारी प्रोसेस क्या होगी कि सबसे पहले हम परफॉर्मेंस के स्टैंडर्ड सेट करेंगे, कोई हमारे स्टैंडर्ड सेट करेंगे कि ये ये बेंचमार्क्स हैं, इन ये होने चाहिए आपके, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कि उन, और फिर उन स्टैंडर्ड्स को कम्युनिकेट करेंगे, फिर एक्चुअल में परफॉर्मेंस क्या दी उनकी वो मेजर करेंगे, यानी कि सबसे पहले स्टैंडर्ड सेट किए, उन स्टैंडर्ड्स को कम्युनिकेट किया एम्प्लॉयज़ को, फिर मेजर किया एक्चुअल परफॉर्मेंस को, और फिर मेजर करने के बाद हमने एक्चुअल और स्टैंडर्ड जो थे उनको आपस में कंपेयर किया, कंपेयर करके हमने डिस्कस किया अप्रेजल को और करेक्टिव एक्शंस लिए फिर नेसेसरी था तो, यानी कि कंपेयर किया कि सही है या नहीं है, यानी कि अप्रेजल किया और अप्रेजल को डिस्कस किया कि हाँ ये सही है या नहीं है, कितना सही है, कितना और हो सकता था, और फिर उसके अकॉर्डिंग करेक्टिव एक्शंस ले लिए, ठीक है। अब जो इसमें मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है हमारे मेथड्स ऑफ परफॉर्मेंस अप्रेजल। अब परफॉर्मेंस अप्रेजल के आपके मेथड्स हैं जिसमें है individual evaluation method, multi person evaluation method और अदर मेथड्स जो, या फिर इनको हम इस तरीके से भी डिवाइड कर सकते हैं कि modern methods of performance appraisal और जो पहले चलते थे वो मेथड्स। तो देखो सबसे पहले हम देख लेते हैं एक बार इंडिविजुअल इवेल्युएशन मेथड, यहीं देख लेते हैं क्योंकि हम रिवीजन ही तो कर रहे हैं, जल्दी जल्दी करना है हमें। कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, देखो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट में क्या होगा कि हम, जो हम एम्प्लॉय है उसका सुपरवाइजर या उसका सीनियर उसके ऊपर एक ऐसे लिखता है, ऐसे तो नीचे वाले में लिखता है, सॉरी, इसमें कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट में क्या होगा कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में होती है ये बेसिकली, और इस एक एम्प्लॉय के बारे में पूरी रिपोर्ट लिखी जाती है कि इसने ऐसे ये ये बिहेवियर किया था, उसका पूरा एक रिपोर्ट तैयार की कर दी जाती है और बेसिकली गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में होती है, ठीक है। तो वो हमारी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट होगी। उसके अलावा है एसे इवेल्युएशन। एसे इवेल्युएशन में क्या होगा कि इसमें होगा कि सबॉर्डिनेट जो है एक एसे लिखेगा अपने जूनियर के बारे में कि इसने हाँ ऐसा बिहेवियर था, इसको मतलब वो क्वालिटेटिव टेक्निक होगी एक तरीके से एसे इवेल्युएशन मेथड। इसके अलावा है critical incident method. Critical incident नाम से ही क्लियर हो रहा है कि कुछ एक क्रिटिकल इंसिडेंट हुए जब उस टाइम पे उस बंदे ने कैसे रिएक्ट किया, उसके बेस पे हम उसकी परफॉर्मेंस देख रहे हैं कि उस टाइम पे उसकी परफॉर्मेंस देखेंगे कि कैसी थी, क्योंकि क्रिटिकल, क्योंकि नॉर्मल सिचुएशन में तो फिर भी बंदा सही सही बिहेव कर लेता है, अगर मान लो कोई क्रिटिकल सिचुएशन आई थी उस टाइम पे वो कैसे डील कर रहा था, हम सिर्फ उसके बेस पे उसका डिसाइड कर रहे हैं, तो वो क्रिटिकल इंसिडेंट मेथड हो गया। इसके अलावा है चेकलिस्ट मेथड। चेकलिस्ट मेथड में क्या होगा कि कुछ एक आपको चेकलिस्ट दे दी जाएगी, जैसे कि यस नो के आंसर्स जिसमें आपको देने होते हैं, टिक करने होते हैं, इसमें देख भी लेते हैं साथ के साथ कि देखो जैसे कुछ क्वेश्चंस दे दिए कि is employee really interested in task assigned, तो उसमें यस नो में उसका जो सुपीरियर है उससे ही भरवाते हैं हम सारी चीज़ें कि एम्प्लॉय सच में इंटरेस्टेड था तो यस था तो यस, नो था तो नो, उस पर टिक करता जाता है। चेकलिस्ट यानी कि टिक करना है एक तरीके से कि क्या वो अच्छे से रिस्पेक्ट करता है अपने सुपीरियर की, हाँ करता है या ना करता है, ठीक है, उस पर टिक कर दो। उसके बाद है ग्राफिकल रेटिंग स्केल। अब ग्राफिकल रेटिंग स्केल में क्या होगा कि आपको एक स्केल, रेटिंग स्केल दे दिया जाएगा, जिसको आप जैसे आपने लिकर्ट का स्केल सुना होगा जिसमें स्ट्रोंगली एग्री, एग्री, डिसएग्री, न्यूट्रल, ये वर्ड होते हैं, तो ये स्केल है, यानी कि एक हम ये नहीं है कि सिर्फ एक ही पर्टिकुलर पॉइंट से माप रहे हैं, पॉइंट से माप रहे थे तो वो चेकलिस्ट हो गया, यस नो में आंसर हो गए। लेकिन जब यस नो में आंसर ना हो के एक स्केल में आंसर होते हैं, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दे भी रखा है कि बिल्कुल अनसेटिस्फैक्ट्री है, फेयर है, सेटिस्फैक्ट्री है, गुड है, आउटस्टैंडिंग है, तो ये पाँच स्केल हो गया एक तरीके से। ये पूरा इस पे हम माप रहे हैं कि इस पे यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ, क्योंकि स्केल यही होता है ना कि एक लंबा सा स्केल है हमारे पास, अब उसमें हम किसी की मान लो हाइट माप रहे हैं तो यहाँ आ रही है उसकी हाइट, यहाँ आ रही है, यहाँ आ रही है, कहाँ आ रही है, तो ऐसे ही एक स्केल है, इस स्केल में वो अनसेटिस्फैक्ट्री है तो यानी कि वो यहाँ आ रहा है, फेयर है तो वो यहाँ तक पहुँच गया वही, ठीक है, फिर सेटिस्फैक्ट्री हो गया तो यहाँ पहुँच गया, गुड है तो यहाँ आ गया, आउटस्टैंडिंग है तो पूरा लंबा हो गया, ठीक है। <laughs> तो ऐसे हम देखते हैं ग्राफिकल रेटिंग स्केल में, ठीक है, ग्राफ पे आपका एक तरीके से स्केल ही हो गया जिसमें आपका ये सेटिस्फैक्ट्री अनसेटिस्फैक्ट्री ऐसी उसकी परफॉर्मेंस है उसके अकॉर्डिंग हम देते हैं। नेक्स्ट जो है वो है बिहेवियरल एंकर्ड रेटिंग स्केल। देखो बिहेवियरल एंकर्ड आपका दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, जिसमें हम ये देखते हैं कि रेटिंग स्केल भी देते हैं और क्रिटिकल इंसिडेंट्स में देते हैं सिर्फ, और ये हमारा मॉडर्न टेक्निक है, ये भी याद रखना, बिहेवियरल एंकर्ड आपकी मॉडर्न परफॉर्मेंस अप्रेजल की टेक्निक है। इसमें हम क्या है कि जो क्रिटिकल इंसिडेंट थे सिर्फ उस सिचुएशन पे हम स्केल में मेजर कर रहे हैं कि हाँ कितना सेटिस्फैक्ट्री थी, गुड थी उसकी परफॉर्मेंस जब वो कोई क्रिटिकल इंसिडेंट हुआ था तभी, ठीक है, तो उस टाइम पे इसको मेजर कर रहे हैं। इसके अलावा अब जो है हमारा बिहेवियरल, सॉरी पीछे क्या था, बिहेवियरल एंकर्ड रेटिंग स्केल यही है, रिपीट हो गया। अब नेक्स्ट जो है वो है परफॉर्म फोर्स चॉइस मेथड। देखो फोर्स चॉइस मेथड में क्या होगा कि हम फोर्सली कुछ लाइन है, कुछ उ, उसी लाइन के ऊपर बिल्कुल उसको फोकस रहना है एम्प्लॉयर को, या फिर जो भी उसके परफॉर्मेंस अप्रेजल कर रहा है जो भी बंदा, उस बंदे को सिर्फ उन्हीं लाइंस तक रहना है लिमिटेड। क्योंकि देखो जब हम ये देखते हैं कि मान लो हम हमने ये बोला कि क्या वो अपने सुपीरियर की रिस्पेक्ट कर रहा है, तो या तो हाँ में हुआ आंसर या ना में हुआ, ठीक है, तो यानी कि किसी का बिल्कुल ही ना हो गया या किसी की बिल्कुल ही हाँ हो गई, तो इस चीज़ को रोकने के लिए ये है कि फोर्स चॉइस मेथड, जिसमें आपके कुछ आपको कुछ स्टेटमेंट दे दी जाएँगी, ठीक है, और उन स्टेटमेंट में आपको ये देखना है कि इस इस स्टेटमेंट में कौन सा एम्प्लॉय जो है वो फिट बैठ रहा है। जैसे कि आप इस एग्जाम्पल से ही देख लो कि जैसे हमने हमारे पास एम्प्लॉय थे ये ए बी सी डी, ठीक है, ये एम्प्लॉय है। अब हमने ये देखा कि कौन सा जो है does not participate difficulties, difficulties में कौन पार्टिसिपेट नहीं करता, तो कोई भी किसी भी एक बंदे को ये ये स्टेटमेंट किसी एक बंदे पे तो आपको फिट बैठानी पड़ेगी। अब हमने फोर्सफुली ये बोला है ये बात, ठीक है, कि <coughs> यानी कि कुछ पहले से डिसाइड कर लिया और फिर उन्हीं पर लिमिट रहने की कोशिश कर रहे हैं। तो इनमें कौन कौन डिफिकल्ट सिचुएशन में participate sorry does not anticipate difficulties, यानी कि डिफिकल्टीज को एंटिसिपेट कौन नहीं कर पाता, तो इसने बता दिया कि ए बंदा नहीं कर पाता भाई, ठीक है।
और ये फिर दूसरी स्टेटमेंट दी कि कोई वे, वेस्ट टाइम वेस्ट नहीं करता, ऐसा कौन सा बंदा है, तो इसने बोल दिया सी बंदा है जो टाइम वेस्ट नहीं करता, क्योंकि इसने बोला है कि सिर्फ इन चारों बन चारों लोगों को इन चारों स्टेटमेंट्स में ही आपको फिट बैठाना है, तो किस तरीके से बैठाओगे, ठीक है, तो वो उस चीज़ के लिए था कि तो यानी कि फोर्सली हम फिट बैठाते हैं, बस ऐसे लाइन याद रखना आप, जिसमें फोर्सफुल फोर्स चॉइस मेथड में करेक्ट टेंडेंसी को दूर करने के लिए, कि क्योंकि ये सोचते हैं ना कि भाई हाँ हमें आंसर दे दिए सारी चीज़ों के, या हाँ वो ऐसा करता ही है, हाँ ये भी चीज़ है उसमें ये भी चीज़ है, तो ये भी चीज़ ये भी चीज़ नहीं करनी हमें, फोर्सली उन पर सिर्फ उनको पॉजिटिव नेगेटिव ही नहीं देखना, उसका पर्टिकुलर एक हमने वो दे दिया फोर्स चॉइस मेथड। बस आप ये याद रखना कि कुछ स्टेटमेंट दे दी और उन्हीं तक सीमित रहना है आपको, तो वो फोर्स चॉइस मेथड हो गया। अब इसमें तो एक इससे ही रिलेटेड एक और है आपका फोर्स चॉइस मेथड था ये तो, जैसे एक मिनट रुक जाओ, जो हमारे ये मेथड्स थे इसमें एक तो ये फोर्स चॉइस मेथड है, इसमें यहाँ यहीं से देख लेते हैं एमबीओ है, एमबीओ यानी कि मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, जो कि हमारा पीटर एफ ड्रकर ने दिया था मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। ये इसमें क्या है कि वो हम ये देखते हैं पूरा मैनेजमेंट और एम्प्लॉय सारे साथ में मिलके ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हैं, फिर उन ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं, मीटिंग होती है टाइम टू टाइम के ऑब्जेक्टिव अचीव हुए या नहीं हुए, और फिर उनके मतलब उसके अकॉर्डिंग काम किया जाता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करिए, फिर ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुए हैं या नहीं हुए उसके अकॉर्डिंग चलते रहना है। तो ये भी एक तरीके से परफॉर्मेंस अप्रेजल की ही एक आपकी टेक्निक है। ये वैसे एमबीओ जो है आपका, ये मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, ये दिया तो पीटर एफ ड्रकर ने था, लेकिन जो हम ये नहीं देखते एमसी ग्रोगर, शायद एमसी जर्जर जो भी बोलते हैं आप इसको, M C ji A O ji R E ये नाम है शायद, जिसने आपकी एक्स वाई थ्योरी दी थी, उस इस बंदे ने ये बोला था कि जो एमबीओ है ना वो परफॉर्मेंस अप्रेजल का भी एक मेथड हो सकता है, ठीक है। तो इसने इसने बोला था एमसी ग्रेगर ने, मैं इसको ग्रेगर बोलती हूँ, आप कुछ भी बोल सकते हो, इसने था कि इसने बोला था कि जो एक्स वाई थ्योरी वाला बंदा जो है, इसने बोला था कि एमबीओ जो है वो एक परफॉर्मेंस अप्रेजल का भी मेथड हो सकता है, जिसमें वो सेल्फ इवेलुएट करते हैं अपने आप को, ये देखते हैं कि हाँ ये हमारे ऑब्जेक्टिव थे, ये फुलफिल हुए या नहीं हुए, तो उसी के अकॉर्डिंग। और परफॉर्मेंस अप्रेजल में भी ऐसे होता है कि पहले से कुछ स्टैंडर्ड सेट कर दिए, फिर उस स्टैंडर्ड से हमने एक्चुअल को परफॉर्मेंस को मेजर किया, तो इसीलिए परफॉर्मेंस अप्रेजल का मेथड तो हो ही सकता है एमबीओ एक, ठीक है। इसने ये बात बोली थी। इसके अलावा परफॉर्मेंस अप्रेजल के जब ग्रुप में मेजर कर रहे हैं तो रैंकिंग मेथड हो सकता है, पेयर्ड कंपैरिजन मेथड हो सकता है, या फिर फोर्स्ड डिस्ट्रीब्यूशन मेथड हो सकता है। ये तो थे कि इंडिविजुअल को एक एक को मापने के थे, अब ये ग्रुप में है। ग्रुप में कैसे होगा कि रैंकिंग दे दी, रैंकिंग दे दी यानी कि एक को एक बंदे को हमने फर्स्ट रैंकिंग दे दी, एक को हमने लास्ट रैंकिंग दे दी, बाकी को उसके बीच में आ, आगे कि भाई हाँ ये बिल्कुल वर्स्ट रैंकिंग वाला बंदा है, उसको बिल्कुल लास्ट में रैंकिंग दे दी, एक बिल्कुल बहुत अच्छा काम करने वाला उसको बिल्कुल फर्स्ट दे दी, बाकी जो है वो बीच में आ जाएंगे कि हाँ इसका थोड़ा ठीक था तो ये सेकंड पोजीशन पे आ गया, थर्ड पोजीशन पे आ गया, ऐसे रैंकिंग दे दी। नेक्स्ट जो है वो है पेयर्ड कंपैरिजन। पेयर्ड कंपैरिजन में क्या होगा कि पेयर में कंपैरिजन कर रहे हैं हम। अब इसमें जैसे देखो, जैसे पांच एम्प्लॉय थे मान लो, ठीक है, पांच एम्प्लॉय मान लो ए बी सी डी ऐसे थे, ए बी सी डी ई, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ कि ए का बी के साथ देखा, फिर ए का सी के साथ देखा, फिर ए का डी के साथ, फिर ई के साथ, ऐसे पेयर में कंपैरिजन किया। फिर अब ए का बी के साथ तो हो चुका है, अब बी को जब हम देख रहे हैं तो बी को सी के साथ देखेंगे, फिर डी के साथ, फिर ई के साथ, क्योंकि ए और बी का तो हो ही गया था पहले ही, पेयर में कर लिया हमने, तो एक के साथ जिसके साथ होगा उसको तो छोड़ देंगे, बाकी के साथ करेंगे। अब अब नेक्स्ट में क्या करेंगे हम, अब सी का कर रहे हैं, सी को देख रहे हैं तो हमने बी के साथ तो सी का तब पहले ही देख लिया था जब बी का देख रहे थे, अब सी का ई के साथ और डी के साथ होगा, ठीक है। फिर ई का करेंगे, ई का करेंगे तो ई का सी के साथ तो हो गया, ए के साथ भी हो गया था, बी के साथ भी हो गया जब इनके कर रहे थे, तो अब ई का सिर्फ डी के साथ करेंगे, ठीक है। फिर डी का सबके साथ हो ही गया ऑटोमेटिकली। तो इसलिए ऐसे कंपैरिजन करते हैं, इनकी पेयर में कंपैरिजन करते हैं हम, ठीक है, चाहे अपने के पास कितने भी एम्प्लॉय हो उनका हम पेयर में करते हैं। उसके बाद है फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन। फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होगा कि जैसे ये फोर्स चॉइस मेथड था ना, इसमें हमने स्टेटमेंट दी, उन स्टेटमेंट पे ही रहना, आपको, आपको बताना ही पड़ेगा कि ये स्टेटमेंट किस एम्प्लॉय पे फिट बैठ रही है। ऐसे ही फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में आप जैसे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता कि यहाँ पे बीस परसेंट यहाँ पे है आपके, जैसे मान लो बीस यहाँ पे हैं, बीस एक परसेंट आपके यहाँ पे हैं, यहाँ पे भी मान लो बीस ही हैं और यहाँ पे बीस रह गए, ठीक है। तो आपको ये बताना है, ये मान लो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है उसकी, एक्सीलेंट परफॉर्मेंस वाले एम्प्लॉई है, तो इस बीस परसेंट में कौन से एम्प्लॉई आएंगे, इसमें कौन से आएंगे, आपको ये बताना है। जैसे मान लो दस एम्प्लॉई थे तो आपको बताना है कि वो इस बीस परसेंट में है, इसमें है या फिर इसमें है, कौन से बीस परसेंट में है वो। तो यहाँ पे आपको परसेंटेज के फॉर्म में बताना है एक तरीके से। डिस्ट्रीब्यूशन आपको ऐसे करना है एम्प्लॉई का, ठीक है। वहाँ पे स्टेटमेंट वाइज हो रहा था फोर्स चॉइस में, यहाँ पे इस फोर्सली डिस्ट्रीब्यूशन में एक तरीके से जैसे नॉमिनल डिस्ट्रीब्यूशन में होता है वैसे आपका फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा three sixty degree, three sixty degree भी आपका मॉडर्न टेक्निक है, मॉडर्न में आपका एमबीओ भी मॉडर्न में आ जाएगा, बिहेवियरल एंकर्ड है, फोर्स, और जो ये थ्री सिक्सटी डिग्री है, थ्री सिक्सटी डिग्री यानी कि चारों ओर से देखा जा रहा है एक एम्प्लॉय, एक एम्प्लॉय है इसके चारों ओर से, यानी कि इसका सीनियर भी देख रहा है, इसका जूनियर भी देख रहा है, कस्टमर्स भी देख रहे हैं, ये खुद भी देख रहा है अपना, ठीक है, इसके आसपास के जो काम करने वाले हैं वो भी देख रहे हैं, इसके कलीग्स भी देख रहे हैं। तो सारे लोग जब इसको पर इसकी परफॉर्मेंस को मेजर कर रहे हैं, अप्रेजल कर रहे हैं इसकी परफॉर्मेंस का, तो यानी कि थ्री सिक्सटी डिग्री अप्रेजल हो रहा है इसका, ठीक है। इसके अलावा है हमारे ग्रुप मेथड्स, जिसमें हम ग्रुप अप्रेजल, एच आर ए, जिसमें यानी कि ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग देखेंगे, इसके थ्रू असेसमेंट सेंटर के थ्रू भी हम परफॉर्मेंस अप्रेजल कर सकते हैं। जैसे हमने ट्रेनिंग में या वो टेस्ट में देखा था ना कि उनको असेसमेंट सेंटर्स में भेज दिया जाता है, वहाँ इवेलुएट किया जाता है उनका बिहेवियर कि वो कैसे काम कर रहे हैं, ठीक है। फील्ड रिव्यू यानी कि फील्ड में जाके बंदा, जैसे सुपरवाइजर तो डेली जाता ही है जैसे उस उनकी सुपरवाइज उनकी सुपरविजन करने के लिए, उसके साथ जो परफॉर्मेंस अप्रेजल करने वाला जो बंदा होता है वो भी जाता है फील्ड में और देखता है कि कौन एम्प्लॉय कैसे काम कर रहा है, ठीक है। फील्ड में जाके उसका रिव्यू कर रहे हैं या ग्रुप में अप्रेजल किया जा रहा है, ये ग्रुप की टेक्निक्स तो हमने देखी है इस तरीके की। तो ये आपके थी परफॉर्मेंस अप्रेजल के मेथड्स।